आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है अगस्त मंथ की विजन की मैगजीन के डिस्कशन के अंदर। जैसा कि आपको पता है, फर्स्ट पार्ट इसका हम कंप्लीट कर चुके हैं, जिसमें पॉलिटी एंड गवर्नेंस हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब हम सेकंड पार्ट के ऊपर आएंगे, जिसमें हम INTERNATIONAL RELATIONS को देखेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम देख लेते हैं कि INTERNATIONAL RELATIONS जो हैं उसमें कौन-कौन से टॉपिक्स हैं। तो इसमें हम पढ़ने वाले हैं इंडियन डायस्पोरा के बारे में कि इंडियन डायस्पोरा की क्या प्रॉब्लम्स है, इंडियन डायस्पोरा कहाँ कहाँ पे है, वो सभी चीज़ें हम यहाँ पे जानेंगे। सेकेंड टॉपिक में हम पढ़ेंगे इंडियन अंटार्कटिक एक्ट के बारे में, जो कि 2022 का एक्ट है, उसके रिगार्डिंग हम यहाँ पे पढ़ेंगे। थर्ड टॉपिक में हम पढ़ेंगे सप्लाई ऑफ क्रिटिकल मिनरल्स जो हैं उसके रिगार्डिंग क्या इशू है इंडिया के साथ, उसको हम जानेंगे। फोर्थ नंबर पे हम पढ़ेंगे कॉमन सिक्योरिटी। फिफ्थ नंबर पे हम पढ़ेंगे एनपीटी के बारे में। सिक्स नंबर पे हम पढ़ेंगे सार्क के बारे में। एंड देन फिर 2.7 जो टॉपिक रहेगा सेवन्थ नंबर पे, उसमें हम पढ़ेंगे trans Himalayan multi dimensional connectivity network के रिगार्डिंग। आठवें नंबर के टॉपिक में हम पढ़ेंगे चाइना एंड ताइवान के इश्यूज के रिगार्डिंग बात। नौवें नंबर के टॉपिक में हम पढ़ेंगे role of the North East in regional trade and development के रिगार्डिंग बात। फिर हम चाबहार पोर्ट की बात करेंगे, इंडियन इजिप्ट रिलेशनशिप की बात करेंगे, एंड फिर न्यूज इन शॉर्ट्स को हम देखेंगे, जिसमें छोटी-छोटी काफ़ी न्यूज़ें हैं जिनको हम कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं इंडियन डायस्पोरा से। इंडियन डायस्पोरा न्यूज़ के अंदर क्यों है? क्योंकि रिसेंटली पार्लियामेंट्री कमेटी ने एक रिलीज़ की है रिपोर्ट, कॉम्प्रिहेंसिव रिपोर्ट है इंडियन डायस्पोरा के ऊपर। तो वहाँ पे बताया गया है इंडियन डायस्पोरा के बारे में कि इंडियन डायस्पोरा जो है is the group of the people who are currently living outside the India. वो लोग जो कि इंडिया के बाहर रह रहे हैं टेम्परेरी बेसिस पे या परमानेंट तौर पे, वो सभी डायस्पोरा के अंदर आते हैं। And those who can trace their origin to India, और जो अपना ओरिजिन इंडिया के में ट्रेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे कौन-कौन होंगे? एक तो N R I, N R I जिसके अंदर आएंगे, ठीक है, who are citizens of India, जो कि सिटीजन्स ऑफ इंडिया होते हैं, जो एन आर आई होते हैं वो, and overseas citizens of India O C I इसके अंदर आएंगे, including persons of Indian origins P I Os जो होते हैं, हु आर फॉरेन नेशनल्स, जो कि फॉरेन नेशनल्स हैं। तो इन सभी लोगों को हम इसके अंदर इंक्लूड करेंगे। यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात यह है, आपको पता होना चाहिए कि P I O and O C I card, card holders जो है उनको मर्ज कर दिया गया है और एक कैटेगरी में बना दिया है इनको ओ सी आई के अंदर 2015 के अंदर। तो इसके रिगार्डिंग आपको याद रखना है। तो P I O, O C I and N R Is, ये सभी जो होंगे वो इंडियन डायस्पोरा के अंदर काउंट होंगे। अब थोड़ा देख लेते हैं इंडियन डायस्पोरा के बारे में कि कितना है इंडियन डायस्पोरा। तो इंडिया का सबसे बड़ा लार्जेस्ट डायस्पोरा है वर्ल्ड के अंदर, और 3.1 करोड़, 31 मिलियन मीन्स 3.1 करोड़ जो लोग हैं वो इंडिया के जो हैं बाहर रह रहे हैं। इसमें से 13 मिलियंस मतलब 1.3 करोड़ तो एन आर आईज हैं जिनके पास इंडियन सिटीजनशिप है, और 18 मिलियंस जो हैं वो पी आई ओज हैं। इस चीज़ को आपको स्पेसिफिकली याद रखना है। अब देख लेते हैं कंपोजिशन कैसा है इंडियन डायस्पोरा का। तो डाइवर्स कंपोजिशन है, इसमें लेबरर्स भी, लेबरर्स आ रहे हैं, इसमें वर्कर्स आ रहे हैं, ट्रेडर्स आ रहे हैं, पॉलिटिकल लीडर्स आ रहे हैं, प्रोफेशनल्स आ रहे हैं, एज वेल एज स्टूडेंट्स भी आ रहे हैं, ठीक है। तो ये अक्रॉस द वर्ल्ड फैले हुए हैं, यूएसए में, कनाडा में, यूके में, ऑस्ट्रेलिया में, गल्फ में, यूरोपियन यूनियन में, साउथ वेस्ट अफ्रीका के अंदर, और गिरमिटिया जो कंट्रीज होती हैं, यहाँ पे इंपॉर्टेंट वर्ड है गिरमिटिया कंट्रीज कौन सी है, तो इसको देख लेते हैं। तो गिरमिटियाज कंट्रीज के अंदर सब जगह फैले हुए हैं। तो गिरमिटियाज कंट्रीज के रिगार्डिंग आपको देखना है, ये वो कंट्रीज हैं where Indians were taken as indentured. तो यहाँ पे इंडेंचर्ड लेबरर्स के तौर पे इंडियंस को ले जाया गया था। ये वो जगह है जो गिरमिटियाज कंट्रीज हैं वो। और गिरमिटियाज कंट्रीज के अंदर कौन कौन सी कंट्रीज आती हैं, तो आपको याद रखना है Fiji, Mauritius, Jamaica, South Africa, Guyana and Suriname. ये जो कंट्रीज है वो गिरमिटियाज कंट्रीज के अंदर आती हैं। तो ये वर्ड आ सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसको आपको याद रखना है अच्छे से। यहाँ पे इंडेंचर्ड लेबरर्स के तौर पे इंडियंस को ले जाया गया था, ये भी आपको देख लेना है। अब देख लेते हैं इंडिया को काफ़ी ज़्यादा रेमिटेंस मिलता है। बताते हैं कि वर्ल्ड वाइड इंडिया जो है रेमिटेंस की प्राप्ति में फर्स्ट नंबर पे आता है। और बताते हैं कि 2021 के अंदर इंडिया को 87 बिलियंस ऑफ रेमिटेंस मिला है, 87 बिलियंस डॉलर ऑफ रेमिटेंस मिला है, ठीक है। 87 बिलियंस ऑफ जो आपका डॉलर है, ये आपको पूरा एक साथ देखना है, बिलियंस भी है इसमें, डॉलर भी है, इतना रेमिटेंस इंडिया को मिला है। और बताया जा रहा है कि 2.6% जो है इससे बढ़ सकता है ये 2022 के अंदर, ये वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है, ठीक है। तो इंडिया का जो डायस्पोरा है, ठीक है, उसके India's engagement with its diaspora is characterise under the rubric of four C's. तो क्या है वो four C's? Care, connection, celebrate and contribute. तो ये चार सी हैं जो आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है। अब देखते हैं मेजर लैक्यूना क्या है identified by the committee in effective engagement with the diaspora. Diaspora के साथ जो हमारा इंगेजमेंट है इंडिया का, उसके साथ कमियां क्या हैं उनको हम देख लेते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो लैक ऑफ ऑथेंटिक डाटा है, ठीक है। क्यों है लैक ऑफ ऑथेंटिक डाटा? क्योंकि रजिस्ट्रेशन बाय जो डायस्पोरा हो रहा है वो वॉलंटरी है, and entire diaspora does not register करता है अपने आप को इंडियन एम्बेसीज के साथ में, पूरा का पूरा जो डायस्पोरा है अपने आप को रजिस्टर नहीं करता है, तो ऑथेंटिक डाटाबेस नहीं है डायस्पोरा के रिगार्डिंग। और क्या लैकुना है, पहले लैकुना देख लेते हैं, देन हम फिर यहाँ पे क्या बताया गया है उन सब चीज़ों को भी देख लेंगे। दूसरा है exclusion of a large population. तो काफ़ी बड़ा एक तबका है जो कि एक्सक्लूड हो रखा है, जो कि सेमी स्किल्ड हैं और ब्लू कॉलर जो वर्कर्स, वर्कर्स हैं वो ज़्यादा पार्ट वगैरह नहीं लेते हैं, पार्टिसिपेट नहीं करते हैं। और जो पार्टिसिपेंट होता है वो जनरली जो अच्छी प्रोफाइल, हाई प्रोफाइल जो है, है ना, वही लोग हैं जो पार्टिसिपेट कर रहे हैं वेरी हाई लेवल, है ना। तो यहाँ पे और लोगों का पार्टिसिपेशन नहीं है जब यहाँ पे रजिस्ट्रेशन वगैरह की बात आती है काइंड ऑफ उसके अंदर, तो इसको आपको देख लेना है। कोई क्लियर पॉलिसी नहीं है यहाँ पे डायस्पोरा के रिगार्डिंग। तो government evolves based on the feedback which it gets from the diaspora from time to time. तो पॉलिसी नहीं है कोई यूनिफॉर्म और क्लियर पॉलिसी डायस्पोरा के रिगार्डिंग, डायस्पोरा के रिगार्डिंग इंडिया के अंदर नहीं है, ठीक है। और बहुत ज़्यादा नंबर में high number of the unresolved grievances हैं, ठीक है, डिफरेंट जो एम्बेसीज हैं उनके अंदर।
तो कॉन्सुलेट्स और एम्बेसीज एंड जो ऑफिसेज हैं वहाँ पे काफ़ी सारी ग्रीवेंसेज वगैरह हैं, तो ये भी एक इशू है, है ना। तो वहाँ पे high number of the unresolved grievances हैं। No specific scheme exist for the rehabilitation of the workers who lost their jobs including the huge population of Gulf returnees in the wake of. तो यहाँ पे कोई स्कीम नहीं चलाई गई बेसिकली, जो लोग वापस लौट के आए गल्फ से एक पेंडेमिक की वजह से उनकी जॉब चली गई है, तो उनके लिए कोई रिहेबिलिटेशन वगैरह का काम नहीं किया गया, स्कीम नहीं चलाई गई, तो ये भी एक प्रॉब्लम है काफ़ी important. Insufficient evolution of programmes and schemes for the welfare of the diaspora population, तो ये भी एक इशू रहा है, तो वो दोबारा रिटर्न ही हो रहा है कि कोई प्रोग्राम स्कीम ज़्यादा है नहीं। तो चैलेंजेज इन क्राइसिस सिचुएशन, तो क्राइसिस सिचुएशन अभी काफ़ी ज़्यादा है, जैसा कि आपको पता है कि यूक्रेन और रशिया का वॉर चल रहा है, ठीक है। तो काफ़ी जो, जो वहाँ से छोड़ के जो स्टूडेंट्स वगैरह हैं, काफ़ी जो लोग आ रहे हैं, उनके लिए भी जो क्राइसिस जब होता है तो उनके लिए भी कोई वेल सेटल्ड यहाँ पे सिचु-, मतलब स्कीम्स वगैरह नहीं चलाई गई है। तो यहाँ पे बताया गया है काफ़ी सारे स्टूडेंट जो है मेडिकल परस्यूइंग वगैरह कर रहे हैं यूक्रेन एंड चाइना के अंदर, वहाँ से उन्होंने छोड़ दिया है और वो काफ़ी लोग वहीं पे अटक गए हैं। जो लोग वापस आए हैं उनको भी काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है रिगार्डिंग यहाँ पे यही सब कुछ बताया गया है। अब देखते हैं कि रिकमेंडेशंस ऑफ कमेटी क्या है, उनको देख लेंगे हम पहले। उससे पहले हम देख लेते हैं कि अब वो जो पेज है उसमें क्या लिखा हुआ है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ बता रखा है evolution of India diaspora policy, India की डायस्पोरा पॉलिसी का एवोल्यूशन किस तरह से हुआ है। तो सबसे पहले नाइनटीन फिफ्टीज़ की बात की गई है। तो इनिशियली में क्या देखा गया था, India was initially of the view that champion, championing of cause of overseas Indians might offend the host countries. तो होस्ट कंट्रीज को ये ऑफेंड कर सकता है। Who should be fully responsible for the welfare and security. तो पहले ऐसा लगता था कि भाई जो फुली वेलफेयर और सिक्योरिटी की जिम्मेदारी है वो होस्ट कंट्री है, जहाँ पे आपके डायस्पोरा रह रहा है ना, उन्हीं की जिम्मेदारी है ये। According to India's foreign policy was structured as a model of non interference in case of issues faced by the immigrants Indians. तो इसमें बताया गया था कि यदि ऐसी कोई प्रॉब्लम होती है इंडियंस को तो हम इंटरफेयर नहीं करेंगे काइंड ऑफ। तो नाइनटीन फिफ्टीज़ की पॉलिसी थी कि जो होस्ट कंट्रीज हैं उन्हीं की जिम्मेदारी है सब कुछ देखना, उनके वेलफेयर को देखना, सिक्योरिटीज़ को देखना। नाइनटीन एटीज़ के अंदर बात थोड़ी बदलती है, चेंज इन डायस्पोरा पॉलिसी होता है और क्या होता है, which include inviting Indians abroad regardless of their nationality to participate in nation building. तो बाद में नेशन बिल्डिंग के लिए इनको बुलाने की बात चल रही है, इन्वाइटिंग इंडियंस अब्रॉड, ठीक है, तो उनको बुलाने की बात चल रही है regardless of their nationality to participate in nation building. बाद में पोस्ट 2000 के अंदर क्या होता है, इंट्रोड्यू-, इंट्रोडक्शन होता है of a host of positive measures such as separate ministry बना दी जाती है, जिसका नाम है separate ministry of overseas Indians Indian affairs. The person of Indian origin P I O, Pravasi Bharatiya Divas, ये सब मनाए जाने लगते हैं, प्रवासी भारतीय सम्मान अवार्ड वगैरह ये सब चीज़ें चालू होती है, एन आर आई फंड्स वगैरह स्टार्ट होते हैं, N R I funds and voting rights for Indian citizens abroad, ये सब चीज़ें चालू होती हैं। तो थोड़ा सा पॉलिसी बदल जाती है, ठीक है, कुछ पॉजिटिव मेजर्स लिए जाते हैं, तो, अ, मतलब कि डायस्पोरा के रिगार्डिंग। अब देखते हैं tangible benefits of Indian diaspora. तो कौन से बेनिफिट्स हैं इंडियन डायस्पोरा को, तो यहाँ पे बताया गया है। तो ये एक तरह से एम्बेसडर का काम करते हैं एम्बेसडर्स हैं ये एक तरह से इंडिया का इंटरेस्ट को अब्रॉड के अंदर रखते हैं। तो ये tangible benefits of Indian diaspora है। उसके बाद ये क्या करते हैं, ब्रिज करने का काम करते हैं Indian government and their host countries की गवर्नमेंट के बीच में ब्रिज का काम करते हैं, हार्मनी क्रिएट करने का काम करते हैं। एक तरीके की driving force in getting foreign remittance and investment from abroad to India, तो इसके लिए ड्राइविंग फोर्स की तरह काम करते हैं। प्ले करते हैं काफ़ी वाइटल रोल, काफ़ी important role in social and economic development of India के अंदर। They are Indian voice in various multilateral fora, तो काफ़ी ज़्यादा मल्टीलेटरल फोरा के अंदर ये क्या है, इंडिया की वॉइस है। Present opportunity for the promotion of India soft power and cultural diplomacy जो होती है उसको भी ये प्रमोट करते हैं एक तरह से। And play an important role for track second diplomacy, तो ट्रैक सेकंड डिप्लोमेसी क्या है उसको भी हम देख लेंगे। तो ट्रैक सेकंड डिप्लोमेसी के अंदर भी काफ़ी वाइटल रोल प्ले करते हैं। तो हमने देख लिया सब कुछ कि क्या एक्चुअली में टेंजिबल बेनिफिट्स हैं ऑफ इंडियन डायस्पोरा के, उसको हमने यहाँ पे देख लिया है। काफ़ी होलिस्टिकली हम पूरा कवर करते हुए चल रहे हैं। और हमने ये भी देख लिया कि क्या लैक्यूना है, तो लैक्यूना की हमने बात कर ली। Lacuna identified by the committee in effective engagement with the diaspora, उसकी हमने बात कर ली है काइंड ऑफ। अब हम देखते हैं कि major challenges face by the Indian diaspora, तो कौन कौन से चैलेंज फेस किए जा रहे हैं और रीजन स्पेसिफिक के हिसाब से देखेंगे हम कि वेस्ट वेस्ट एशिया के अंदर स्पेसिफिकली कौन से जो है चैलेंज वो फेस किए जा रहे हैं। तो अभी पता है आपको कि वहाँ पे काफ़ी क्राइसिस चलता रहता है, शे, शेल गैस बूम कर रही है, ऐसे में लो ऑयल प्राइसेज हो रही है, स्लोअर ग्लो जो ग्लोबल ग्रोथ है वो डाउन हो रही है, फियर्स कंपटीशन आ रहा है, तो स्किल्ड लेबर की रिक्वायरमेंट है। और कुल मिला के बताया जा रहा है कि इन सभी चीज़ों की वजह से और जॉब कट वगैरह के होने की वजह से इंडियंस को प्रॉब्लम हो रही है। ठीक है, तो यहाँ पे ये सभी चीज़ें हैं। तो फिलीपींस की तरफ से काफ़ी ज़्यादा एक तरह से कंपटीशन मिल रहा है, जिससे जॉब कट हो रही है इंडियंस की। तो ये वेस्ट एशिया स्पेसिफिक के अंदर इंडियन डायस्पोरा के साथ रहने वाली प्रॉब्लम में से एक प्रॉब्लम है। उसके अलावा राइजिंग हो रहे हैं कॉन्फ्लिक्ट और इंस्टेबिलिटी आ रही है, शिया सुन्नी कॉन्फ्लिक्ट वगैरह चलते रहते हैं, रेडिकल इस्लाम इस्लामिज्म अफेक्ट करता है सिक्योरिटी ऑफ इंडियंस को, तो ये सेकंड प्रॉब्लम है। तीसरा है जो आपका कफाला लेबर सिस्टम है, एक्सप्लोइटेटिव कफाला लेबर सिस्टम। तो कफाला लेबर सिस्टम क्या है इसको देख लेते हैं। तो ये है sponsorship system that binds workers through contract to a kafil, जो स्पॉन्सर होता है उससे बाँध देता है एक तरह से, ये जो सिस्टम होता है पूरा इस तरह से वर्कर को, who who control their immigration status, जो कि इमाइग्रेशन स्टेशन स्टेटस को कंट्रोल करता है। तो कफाला लेबर जो सिस्टम है वो भी प्रॉब्लमेटिक हो रहा है, एक्सप्लोइटेटिव है काफ़ी हद तक, इसको भी देखना है आपको। एक है Nitaqat law, Nitaqat law which aims to replace a large section of overseas workers with local in Saudi Arabia. तो ये निताकत लॉ सऊदी अरबिया का काफ़ी ज़्यादा जो बाहर से आने वाले लोगों को जो वहाँ का, वहाँ के जो लोकल लोग हैं वहाँ से रिप्लेस करने की बात करता है। ठीक है, तो ये सारी प्रॉब्लम्स है वेस्ट एशिया स्पेसिफिक जो हमारा इंडियन डायस्पोरा है उसके सामने। वहीं पे हम देखते हैं यूएस कनाडा एंड यूके के अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो डिस्क्रिमिनेटिव प्रैक्टिसेज हैं वहाँ पे, और आपका प्रोटेक्शनिज्म जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई जा रहा है अभी, और stricter H one B visa norms है यूएस के अंदर। तो ये सभी चैलेंजेज है, प्रॉब्लम है एक तरह से जो डायस्पोरा फेस कर रहा है यूएस कनाडा एंड यूके के अंदर। बाद में हम देखते हैं revision of visa norms in UK and post Brexit के बाद में जो वीज़ा के नॉर्म्स है वो बदल चुके हैं, तो ये भी प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। Demands for dual citizenship भी चीज़ें चलती रहती हैं। एंड जनरल इकोनॉमिक इश्यूज जो हैं, जो डायस्पोरा फेस कर रहा है, वो क्या है? Violation of contractual terms, adverse working condition, wage related issues, medical and insurance related problems, kind of ये सभी प्रॉब्लम्स को है हमारा जो डायस्पोरा है वो फेस कर रहा है। ठीक है, तो ये सभी हैं, ये जनरल इकोनॉमिक इश्यूज हैं। अब देखते हैं भाई रिकमेंडेशन क्या दी जा रही है। रिकमेंडेशंस ऑफ द कमिटी देखते हैं कि कमिटी की क्या रिकमेंडेशंस है, किस तरह से डायस्पोरा की हेल्प की जा सकती है काइंड ऑफ। तो first of all bring out a policy document. तो एक पॉलिसी डॉक्यूमेंट लाओ, क्लियर पॉलिसी लेके आओ, क्लियर क्रिस्टल क्लियर एकदम पॉलिसी होगी, यूनिफॉर्म पॉलिसी होगी तो काफ़ी हेल्प करेगी। तो bring out a policy document यहाँ पे बात की गई है, ठीक है। और एक तरह से वाइडर इंगेजमेंट इंश्योर करना है डायस्पोरा कम्युनिटी के साथ। मेंटेनेंस ऑफ डाटा, डाटा को अच्छे से मेंटेनेंस करना है, उसको अच्छे से कलेक्ट करना है, पूरे से अच्छे से उसको एनालाइज करना है और फिर उसको यूज में लेना है काइंड पॉलिसी फॉर्मेशन के अंदर। Review of the Pravasi Bharatiya Divas events, जो प्रवासी भारतीय इवेंट्स, प्रवासी भारतीय जो दिवस इवेंट्स होती हैं उनको रिव्यू करना है और पार्टिसिपेशन को और ज़्यादा इन्हेंस करना है। ये सभी पॉइंट्स आप इंक्लूड कर सकते हो। Vulnerable section of diaspora community है उसको भी अकोमोडेट करना है उसके अंदर काइंड ऑफ, ठीक है। तो ये है लास्ट, एक और है, दो तीन पॉइंट और है इसमें। तो एक तो है पैरा डिप्लोमेसी। क्या है para diplomacy? Stepping up efforts of coordination and closer interaction with state governments for successful implementation of programs and scheme. तो ये पैरा डिप्लोमेसी है। बाद में बता रखा है qualitative and quantitative improvements the grievance redressal system को करना है, कल्चरल डिप्लोमेसी स्टार्ट करनी है, कल्चरल टू कल्चरल जो बॉन्ड्स हैं उनको इन्हेंस करना है, बढ़ाना है, रिच करना है, मैन टू मैन कॉन्टैक्ट है ना, इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल कॉन्टैक्ट्स को इन्हेंस करना है। और उसके बाद impact assessment of the existing migration and mobility जो एग्रीमेंट्स है उनका इंपैक्ट असेसमेंट करना है, कॉम्प्रिहेंसिव रिहेबिलिटेशन स्कीम वगैरह चलानी है। और इस जो पेंडेमिक वगैरह के इश्यूज होते हैं, जब डिजास्टर वगैरह आता है तो उस टाइम पे किस तरह से रिहेबिलिटेशन किया जाए डायस्पोरा को, डायस्पोरा का, उसको भी ध्यान में देना है। तो इसके अलावा यहाँ पे दी गई है steps taken for enhancing engagement with diaspora population. तो डायस्पोरा पॉपुलेशन के साथ कौन से स्टेप्स ली गई हैं उनकी इन्हेंस करने के लिए उनके साथ इंगेजमेंट को, तो इनको आपको मोटे मोटे तौर पे ध्यान रख लेना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो मर्जर कर दिया गया है जो हमारी ministry of overseas Indian affairs है, एम ओ आई ए, उसका Indian ministry of external affairs के साथ 2015 के अंदर, ठीक है। तो इस तरह से थोड़ा सा चीज़ों को मर्ज करके और कॉम्प्लेक्सिटी को कम किया है। दूसरा तो ये सभी क्या है, इनहेंसिंग इंगेजमेंट विद डायस्पोरा के लिए क्या क्या स्टेप्स हैं, तो इन्हेंस करेंगे हम इंगेजमेंट डायस्पोरा के साथ, उसके लिए ली जाने वाली स्टेप्स क्या क्या रही हैं, क्या क्या स्टेप्स ली गई हैं जिनके थ्रू कि हम इंगेजमेंट को इन्हेंस कर रहे हैं, किसके साथ, डायस्पोरा के साथ, उनकी बात कर रहे हैं यहाँ पे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो 2015 के अंदर M O I A and M E A को मर्ज कर दिया गया है और कॉम्प्लेक्सिटी को डाउन कर दिया गया है। दूसरा, revamping of the organisation of Pravasi Bharatiya Divas, P B D, Pravasi Bharatiya Divas, revamping of organisation of Pravasi Bharatiya Divas with much greater participation of diaspora. तो ये बात रही है।
बाद में institutional framework for the support and welfare of the Indian nations abroad, तो इसमें एक मदद पोर्टल हो गया आपका, ई माइग्रेट पोर्टल हो गया, इंडियन कम्युनिटी वेलफेयर फंड हो गया काइंड ऑफ, प्रवासी भारतीय और सहायता केंद्राज हो गए पीबीएस के kind of, Indian workers resources centres हो गए। तो ये सभी चीज़ें भी वहाँ पे स्टार्ट की जा रही हैं और ये सभी पोर्टल्स वगैरह भी स्टार्ट किए जा रहे हैं, इसे हम बोल सकते हैं। तो इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क क्रिएट किया जा रहा है वो support and welfare of the Indian nationals abroad. Robust system of grievance redressal की बात चल रही है यहाँ पे, और उसके बाद स्टेट आउटरीच प्रोग्राम्स वगैरह चलाए जा रहे हैं जिसके कि अंडर द बैनर ऑफ विदेश संपर्क के अंदर, तो आपको ये ध्यान रखना है। And facilitating the diaspora community to contribute to give back to the country, तो इसमें क्या किया जा रहा है, बहुत सारे प्रोग्राम चल रहे हैं, लाइक वज्रा फैकल्टी स्कीम चल रही है, प्रभास जिसकी फुल फॉर्म है प्रवासी भारतीय अकेडमिक एंड साइंटिफिक संपर्क स्टार्ट किया गया है, ये चल रहा है काइंड ऑफ हम ऐसा बोल सकते हैं। एंड वैभव, वैभव का मतलब क्या है, वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक, तो ये भी चल रहा है। स्कीम्स फॉर रिहेबिलिटेशन में स्वदेश स्कीम है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। स्किल्ड जो वर्कर्स है अराइव कर रहे हैं, database for the employment support, तो उनके डाटाबेस को कलेक्ट किया जा रहा है उनको एम्प्लॉयमेंट सपोर्ट देने के लिए, और ये स्कीम लॉन्च की गई है, has been launch for citizens returning under the Vande Bharat mission with the aim of creating a database of returning citizens based on their skill sets and experience. तो ये सभी यहाँ पे चीज़ें की जा रही हैं, ठीक है। तो this is all about the Indian diaspora, और हमने डायस्पोरा को कॉम्प्रिहेंसिवली कवर कर लिया है जो है इंडियन डायस्पोरा को। अब हम नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर चलेंगे जो कि 2.2 रहेगा। इंडियन इंडियन डायस्पोरा हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम इंडियन अंटार्कटिक एक्ट को देखते हैं 2022 में। तो इंडिया ने इनेक्ट किया है इंडियन अंटार्कटिक एक्ट 2022। इस एक्ट के एम क्या हैं उनके बारे में हम बात करें तो इसके एम है नेशनल मेजर्स प्रोवाइड किए गए हैं इसमें for protecting the Antarctic environment. तो अंटार्कटिक एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए इसमें मेजर्स प्रोवाइड किए गए हैं, national measures and dependent and associated ecosystem and to give effect to the Antarctic treaty. Antarctic treaty की भी हम बात करेंगे क्या है वो, तो उसको गिव इफेक्ट देने के लिए, इसको इफेक्ट देने के लिए भी इसको लाया गया है। The convention on the conservation of Antarctic marine living resources, तो मरीन लिविंग रिसोर्सेज जो हैं उनको भी, उनका भी कंजर्वेशन करना है, ठीक है। और साथ में ही protocol on environment protection to the Antarctic treaty, तो अंटार्कटिक ट्रीटी के अंदर जो प्रोटोकॉल है एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन का उसको भी कंप्लीट करना है, उसको भी लेके चलना है। तो ये सभी हैं जो एक तरह से एम है जो हमारा अंटार्कटिक एक्ट 2022 है उसके। अब देख लेते हैं ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द एक्ट क्या है, ठीक है। तो प्रोहिबिट करना है इंडियन का जो एक्सपेडिशन है तो अंटार्कटिक और carrying of certain activities in Antarctic, तो इसको रोकना है। ऐसे एक्सपेडिशन, ऐसे कोई अभियान जो हो उनको रोकना है, ठीक है, और कंट्रोल रखना है सब चीज़ों को। एलिमिनेट करना है माइनिंग और इलीगल एक्टिविटीज यदि वहाँ पे होती हैं तो, ठीक है। फुलफिल करना है इंडिया का ऑब्लिगेशन जो है अंटार्कटिक ट्रीटी के अंदर एंड रिलेटेड जो कन्वेंशन है उनके अंदर। फैसिलिटेटिंग करनी है इंडिया के इंटरेस्ट की और प्रोएक्टिव इन्वॉल्वमेंट करना है in management of growing Antarctic tourism, ठीक है। और कुल मिला के sustainable development of fisheries resources in Antarctic waters वगैरह को इंश्योर करना है।
Increasing international visibility, credibility of India in polar governance के अंदर क्या करेगी, international collaboration and cooperation in scientific and logistic field वगैरह, तो इससे इंडिया का जी स्थान होगा ऊंचा होगा, ऊपर जाएगा इंडिया का स्थान जो है वो, ठीक है, इस तरीके की अप्रोच के साथ। And building a well establish legal mechanism for efficient and effective operations of Indian Antarctic programme. तो ये सारे जो है की ऑब्जेक्टिव्स हैं, ये आपको ध्यान रखना है। की प्रोविजंस ऑफ एक्ट क्या है, तो एप्लीकेबिलिटी कहाँ पे है, किस किस के ऊपर एप्लीकेबल होता है जो ये हमारा अंटार्कटिक एक्ट है वो, तो provision applicable to any Indian और फॉरेन फॉरेन सिटीजन्स, किसी भी इंडियन और फॉरेन सिटीजन्स के ऊपर ये जो है एक्ट है वो प्रभावी होता है, लागू होता है, इसके प्रोविजंस जो है वो लागू होते हैं, ठीक है। कोई एंटिटीज हो सकती है इनकॉर्पोरेटेड, है ना, और एस्टेब्लिश्ड और registered under any law in force in India, तो कोई भी law, any law in force in India के अंदर कोई भी एंटिटी इनकॉर्पोरेटेड की गई है तो वो हो सकती है। वेसल्स हो सकते हैं, एयरक्राफ्ट रजिस्टर्ड हो सकते हैं जो इंडिया के अंदर हैं और इन्वॉल्व हो सकते हैं ये किसी एक्सपीडिशन के अंदर अंटार्कटिका के अंदर, तो वो सभी के ऊपर ये एक्ट लागू होगा, ठीक है। Establishment of the committee on Antarctic governance and environmental protection के लिए एक जो कमेटी है उसको एस्टेब्लिश किया गया है और उसको चेयर कौन करेगा, secretary of the ministry of earth and science, secretary of the ministry of the earth and science इसको चेयर करेंगे, ठीक है। And various function of the committee includes, तो क्या क्या फंक्शन है इस कमेटी के, कौन सी कमेटी के, committee on Antarctic governance and environmental protection. तो जो ये कमेटी है इसके कुल मिला के जो फंक्शंस हैं उनको हम देख लेते हैं। पहला तो है ग्रांट करना, सस्पेंशन करना और कैंसिलेशन करना permits for various activities in Antarctica, in Antarctic, okay. तो ये काम इसका रहेगा। मॉनिटरिंग करना, इंप्लीमेंट करना और इंश्योर करना कंप्लायंस, ये रहेगा। नेगोशिएट करना फीस एंड चार्ज के साथ विद अदर पार्टीज, ये रहेगा। और waste classification system and waste management plans वगैरह ये सब रहेगा। अब ये आगे हम देख लेते हैं परमिट सिस्टम क्या है। A permit by the committee on written authorization from another party to the protocol will be required for various activities such as, तो ये बातें आगे बताई गई। उससे पहले हम अंटार्कटिक ट्रीटी क्या है इसके बारे में बात कर लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा हैं, तो अंटार्कटिक ट्रीटी को आपको पूरे फोकस के साथ सुनना है। तो this treaty came into force in 1961, 1961 के अंदर ये ट्रीटी फोर्स के अंदर आती है। रेक्टिफिकेशन इसका किया जाता है 12 ओरिजिनल जो मेंबर्स थे इसके, उसके द्वारा 1961 के अंदर। कौन थे 12 ओरिजिनल मेंबर्स इसके? Argentina, Australia, Belgium, Chile, France, Japan, New Zealand, Norway, South Africa, USSR जो रशिया हो चुका है, UK and US. Parties currently 54, अभी 54 कंट्रीज जो हैं वो इसकी पार्टीज हैं। इंडिया ने भी साइन कर दिया है इस ट्रीटी को 1983 के अंदर। And one of the 29 consultative parties to the treaty वगैरह ये इंडिया है। तो ये आपको इसका ध्यान रखना है। ईयर का स्टार्टिंग में कौन कौन थे वो देख लेना है, अभी कितने हैं वो देख लेना है। ऑब्जेक्टिव क्या है ट्रीटी का वो देख लो आप। तो डीमिलिटराइज करना है अंटार्कटिका को, अंटार्कटिका को डीमिलिटराइज करना है, making it free of the nuclear test and the disposal of the radioactive waste वगैरह, इसको इंश्योर करना है पूरा। Establish it as a zone of zone for peaceful and research activities, peaceful and research activities के जोन के तौर पे इसको एस्टेब्लिश करना है। Set aside the disputes over the territorial sovereignty, तो ये सभी चीज़ें ध्यान रखनी है। It covers the area south of the sixty degree latitude, sixty degree latitude के साउथ का जो एरिया है उसको ये कवर करता है। और उसके अंदर और भी क्या देखना है आपको, the treaty parties, parties have also negotiated three three international agreements which governs activities Antarctica collectively known as the Antarctica treaty system. तो इसमें क्या क्या आता है, ट्रीटी जो पार्टीज है also negotiated three international agreements के ऊपर भी नेगोशिएशन किया है। ये सभी चीज़ें मिलकर अंटार्कटिका ट्रीटी सिस्टम कहलाता है। तो ये तीन नेगोशिएशंस क्या हैं देख लो आप अच्छे से इसको। ये पहला जो नेगोशिएशन है वो convention for conservation of Antarctic seals 1972, second है C C A M L R nineteen eighty का जो कि रेक्टिफाई किया गया इंडिया के द्वारा 1985 में। यह है क्या, convention on conservation of Antarctic marine living resources. And final number पे है protocol on environmental protection to the Antarctic treaty, Madrid protocol भी बोलते हैं इसको, 1991 इंडिया ने 1998 में साइन किया है इसको। तो हमने हॉलिस्टिकली देख लिया है काफ़ी अच्छे अच्छे से कि अंटार्कटिक ट्रीटी है क्या। अब देखते हैं परमिट सिस्टम की जो बात चल रही थी और ये बात चल रही थी कि परमिट सिस्टम दिया जाएगा तो require for the various activities के लिए परमिट की बात होगी। तो ये कौन सी एक्टिविटीज़ हैं, तो ये एक्टिविटीज़ हैं entering and staying in the Antarctica के लिए, मिनरल रिसोर्सेज एक्टिविटीज़ के लिए, introduction of the non native animals and plants और माइक्रोस्कोपिक जो ऑर्गेनिज्म है उन सभी चीज़ के लिए, removal of the biological specimen के लिए एंड वेस्ट डिस्पोजल के लिए, और entering into Antarctica specifically protected area और मरीन प्रोटेक्टेड एरिया, इन सभी के लिए परमिट सिस्टम की बात की गई है। ठीक है, अब कौन कौन सी कंडीशंस, कौन कौन सी चीज़ें हैं वो पूरी तरह से प्रोहिबिटेड हैं, ऐसी एक्टिविटीज जो कि प्रोहिबिटेड हैं अंटार्कटिका के अंदर, अंटार्कटिक के अंदर, उसकी हम बात करते हैं। तो न्यूक्लियर एक्सप्लोजन पूरी तरह से प्रोहिबिटेड है, disposal of radio activity active जो वेस्ट है वो पूरी तरह से प्रोहिबिटेड है। ठीक है, और उसके बाद introduction of non sterile soil, ठीक है, introduction of specified substance and product, सब बंद है, ये सब मना है। तो ये आप देख लो, discharge of the garbage, plastic and all that, damage, destroy and remove any historical site और मॉन्यूमेंट, पोजीशन, सेल और offering for the sale, trading, transporting, transferring and sending anything that has been obtained by the violating provisions of the act. तो ये सभी चीज़ें हैं। अब थोड़ा सा हम देख लेते हैं जो है इंपॉर्टेंट चीज़ों को। तो constitution of the Antarctica fund की भी बात यहाँ पे कर रखी है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आगे देखते हैं stringent penalties for the contravention of its provisions के लिए यदि कोई न्यूक्लियर एक्सप्लोजन जैसी एक्टिविटीज वहाँ करता है अंटार्कटिका के अंदर, अंटार्कटिक के अंदर, तो उसको 20 साल की सज़ा हो सकती है, ध्यान रखना है। और इसके लिए डेजिग्नेटेड कोर्ट की भी बात की गई है इस एक्ट के अंदर कि जो वन और मोर जो सेशंस कोर्ट है उनको डेजिग्नेटेड कोर्ट बनाया जा सकता है, है ना, सेंट्रल गवर्नमेंट ऐसा कर सकती है। It can also specify the territorial jurisdiction to any offences punishable under the act. ठीक है, तो ये सभी बातें की गई है। And grant of the special permit for the commercial fishing in Antarctica की बात है। Provision for inspection in India, तो inspection, provision for inspection in India की बात है, तो ये सभी है। तो बाई एन ऑफिसर जो होगा डेजिग्नेटेड किया जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा as an inspector and To constitute an inspection team to carry out inspection in Antarctica. तो इसके रिगार्डिंग यहाँ पे बात की गई है। अंटार्कटिका के बारे में हम जान लेते हैं कि अंटार्कटिका क्या है, कितना बड़ा कंटिनेंट है, काइंड ऑफ ये इन्फॉर्मेशन हम निकाल लेते हैं। तो अबाउट अंटार्कटिका में पांचवा सबसे बड़ा कंटेंट कंटिनेंट है, साउदर्न मोस्ट एकदम कंटिनेंट है, ड्राइस्ट है, विंडिएस्ट है, क्लोरेस्ट है और आइसीएस्ट है ये कंटिनेंट जो है, ठीक है। हमने ये कोई कंट्री नहीं है, it is not a country है, यहाँ पे कोई गवर्नमेंट वगैरह नहीं है, इंडिजिनियस यहाँ की पॉपुलेशन नहीं है। इंस्टेड एंटायर कंटिनेंट जो है साइंटिफिक जो है साइंटिफिक प्रिजर्व किया गया है, एक तरह से रख दिया गया है, प्रिजर्व प्रिजर्व किया गया है ना। Just two percent of this continent is free of ice, दो परसेंट ही इस कंटिनेंट का फ्री ऑफ आइस आइस है, ध्यान रखना, ठीक है। तो वहाँ पे थोड़ा बहुत हल्के फुल्के से प्लांट्स एंड एनिमल्स वगैरह हो जाते हैं हल्के फुल्के, है ना। About ninety percent of our total ice volume and seventy percent of its fresh water जो है वो वहाँ पे है। तो आइस का पूरा जो वॉल्यूम है उसका नाइन्टी परसेंट अंटार्कटिका के अंदर है, अंटार्कटिक के अंदर है, एंड सेवेंटी परसेंट जो है फ्रेश वाटर है वहाँ पे, ठीक है। इंडियन अंटार्कटिक के रिगार्डिंग चीज़ें बता रखी हैं कुछ, तो ये आपको देख लेना है। इंडिया जो ऑल्सो मेंबर ऑफ, तो C O M N E P का इंडिया मेंबर है, तो इनको याद रख लेना है थोड़ा सा। Council of managers of the national Antarctic programme and दूसरा है स्कार। स्कार क्या है ये? Scientific committee of Antarctic research, Antarctica research, तो इसके रिगार्डिंग बात यहाँ पे कर रखी है ना। तो इसके अलावा ये आपको देख लेना है कि हमारा एक जो है रिसर्च स्टेशन मैत्री वहाँ पे है, इस लोकेशन को आपको देख लेना है। भारती भी है, ये हिल्स लारसेमन हिल्स जो भी हैं उनको आपको देख लेना है। और इसमें ब्रैकेट में लिखा गया है कि भारती के बाद Dakshin Gangotri was the first Indian base establish in 1984, लेकिन अभी क्या है मैत्री एंड भारती, और ये जो हिल्स बता रखी हैं हिल्स को भी थोड़ा आपको देख लेना है। एंड फाइनली यहाँ पे बताया गया है इंडियन जो Antarctic programme manage by the national, किसके द्वारा, N C P O R, national centre for polar and ocean research के द्वारा, जो जिसका कि हेडक्वार्टर गोवा के अंदर है, उसके द्वारा इंडिया का अंटार्कटिक प्रोग्राम मैनेज किया जाता है। यहाँ पे बताया गया है साफ साफ। Under it India has successfully launch forty annual scientific expeditions to Antarctica till date. तब तक हमने 40 एनुअल साइंटिफिक एक्सपीडिशंस अंटार्कटिका के अंदर भेज दिए हैं, तो इसके अंदर एन सी पी ओ आर के अंदर, जिसका हेडक्वार्टर गोवा के अंदर है। तो ये हमने कंप्लीट कर लिया है हॉलिस्टिकली, ठीक है। अब सेकंड टॉपिक को भी, अब हम थर्ड टॉपिक के ऊपर चलते हैं और इसको कवर करते हैं, ठीक है। तो थर्ड जो टॉपिक है वो है 2.3 टॉपिक है, सप्लाई ऑफ क्रिटिकल मिनरल्स। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बता दूं आपको सेकंड टॉपिक जो हमने कवर किया उसका नाम एक बार दोबारा बता दूं ताकि आपके दिमाग के अंदर अच्छे से फीड हो जाए चीज़ें एकदम। तो इंडियन अंटार्कटिक एक्ट 2022, इसकी हमने बात की है 2.2 टॉपिक के अंदर। इंडियन अंटार्कटिक एक्ट 2022, उसके क्या प्रोविजंस हैं, क्यों लाया गया है, उसके क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं। फिर हमने बहुत ज़्यादा अंटार्कटिक ट्रीटी के रिगार्डिंग भी बातें की, अंटार्कटिक ट्रीटी क्या है, एंड फिर उसके प्रोविजंस देख लिए एक्ट के, एंड फिर हमने अंटार्कटिक जो को एक तरह से देख लिया है पूरे कंटिनेंट को, एंड फाइनली हमने इस तरह से पूरा इसको कवर कर लिया है टॉपिक 2.2 को। अब हम टॉपिक 2.3 के ऊपर आ रहे हैं, सप्लाई ऑफ क्रिटिकल मिनरल्स। तो इसके रिगार्डिंग अब हम बात करेंगे।
तो ये क्रिटिकल मिनरल्स क्या हैं, सप्लाई ऑफ क्रिटिकल मिनरल्स के रिगार्डिंग क्या बात चल रही है उसको देखते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो इंडिया को कंसर्न हो रहा है और कंसर्न ग्रो कर रहा है एक तरह से किस चीज़ के रिगार्डिंग कि इंडिया ने प्लेस फाइंड नहीं किया है US led mineral security partnership के अंदर, तो इंडिया को वहाँ पे स्थान नहीं मिला है जो US led mineral security security partnership है उसके अंदर। तो क्या है ये एमएसपी? तो ये ग्यारह कंट्रीज़ का एक, एक तरह से ग्रुप है पूरा to secure and strengthen supply chains of critical minerals के लिए, ठीक है। तो उसमें इंडिया का स्थान नहीं आया है। वो क्रिटिकल मिनरल्स कौन कौन से हैं? Like cobalt, nickel, lithium and other rare earth materials. तो ये मेंबर्स जो हैं इसके, जिन्होंने कि एक तरह से मिनरल सिक्योरिटी पार्टनरशिप लग में जो है वो जो मेंबर्स हैं उसमें यूएस आ रहा है, ऑस्ट्रेलिया आ रहा है, कनाडा आ रहा है, फिनलैंड आ रहा है, फ्रांस आ रहा है, जर्मनी आ रहा है, जापान आ रहा है, रिपब्लिक ऑफ कोरिया आ रहा है, स्वीडन आ रहा है, यूके आ रहा है, यूरोपियन कमीशन आ रहा है, लेकिन इंडिया इसमें नहीं है। द अलायंस का जो एम है वो क्या है? कैटलाइजिंग करना investment from governments and the private sector to ensure the countries है ना realise the full economic development benefit of their geological endowments. तो इसके रिगार्डिंग यहाँ पे बात की गई है। It comes in the backdrop of the recorded demand for, तो आपको बताया कि काफ़ी ज़्यादा रिकॉर्डेड डिमांड हो रही है क्रिटिकल मिनरल्स की एंड डोमिनेंस कर रहा है इसमें चाइना, तो इस वजह से इसके बैकड्रॉप में एक तरह से ये, ये जो पूरा सिस्टम है वो आया है। मिनरल सिक्योरिटी पार्टनरशिप इसके बैकड्रॉप में इवॉल्व हुई है एक तरह से हम बोल सकते हैं। तो यहाँ पे आगे बताया गया है कि किस तरह से चाइना और जो आपका डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ जो कॉन्गो है वो किस तरह से इसमें आगे है, तो बता रखे हैं यहाँ पे बताया गया है, मतलब Democratic Republic of the Congo DRC and People's Republic of China, ठीक है, जो चाइना है were responsible for some seventy percent and sixty percent of the global production of the cobalt and rare earth elements respectively in two thousand nineteen। इसको देख लेना आपको, इंपॉर्टेंट है ना। तो अब देख लेते हैं हम critical minerals and their significance की बात करते हैं कि क्या है क्रिटिकल मिनरल्स और उनका सिग्निफिकेंस क्या है। तो आपको फर्स्ट ऑफ ऑल ध्यान रखना है, it refers to the mineral resources both primary and process with which are. तो देखो यहाँ पे क्या बात की गई है, <coughs> सॉरी, तो इसेंशियल, तो ये कौन से मिनरल्स होते हैं जो क्रिटिकल मिनरल्स होते हैं, ठीक है, तो वो क्या होते हैं, essential inputs in the functioning of the modern technology, economies and national security, ठीक है। तो ये क्या होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, इसेंशियल इनपुट्स इनसे बनते हैं, ये इसेंशियल इनपुट होते हैं एक तरीके मॉडर्न टेक्नोलॉजी के लिए, इकोनॉमीज के लिए, नेशनल सिक्योरिटी के लिए। एंड फिर से supply chain disruption risk on account of non availability and price volatility. तो प्राइस वॉलेटिलिटी की वजह से और नॉन अवेलेबिलिटी की वजह से सप्लाई चेन डिसरप्शन का रिस्क यहाँ पे रहता है। तो इसमें कौन कौन से एलिमेंट्स आते हैं तो हम देख लेते हैं, metallic and non metallic elements दोनों ही आते हैं, ठीक है। तो इसमें एंटीमनी और बेरी बेरिली बेरिलियम, ठीक है, तो बेरिलियम एंड ये आपका antimony and cobalt and germanium and graphite and indium and lithium and niobium niobium, okay है ना। तो ये सभी and rhenium and tantalum, silicon, strontium and vanadium है ना, वेनेडियम या फिर और जिरकोनियम वगैरह, ये सभी जो हैं ये इसमें काउंट किए गए हैं। सिग्निफिकेंस काफ़ी ज़्यादा होता है इनका। They are critical as their associated impact on the economies relatively, इनका एसोसिएट जो इम्पैक्ट होता है इकोनॉमी के ऊपर वो ज़्यादा है, तो वो ज़्यादा होता है, हायर होता है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं ये, ठीक है, इसी को ध्यान रखना है। तो why India exclusion from MSP ने is a concern, India का एक्सक्लूजन जो एमएसपी से हुआ है वो कंसर्न क्यों है, एक तरह से दिक्कत क्यों है। Commonly used in the production of the advanced technology and the low emission technology such as the semiconductor, hybrid cars and wind turbines, batteries, defense equipments वगैरह, इन सब के अंदर इन सभी एक तरह से हम बोल सकते हैं कि मटेरियल्स का, क्रिटिकल मटेरियल्स का, मिनरल्स का यूटिलाइजेशन होता है। और आपको पता है कि इंडिया को इन सब चीज़ की कितनी रिक्वायरमेंट है इन फ्यूचर में, तो इस वजह से इसका इंडिया का इनसे कनेक्ट ना होना एक अपने आप में दिक्कत है। यहाँ पे बता रखा है सेल्फ रिलायंस, आत्मनिर्भरता या आत्मनिर्भर भारत, उसके अंदर मल्टीपल सेक्टर्स के अंदर डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटीज़ को हमको बढ़ाना है, सेमीकंडक्टर बैटरीज वगैरह, तो इनके अंदर मिनरल्स का, इन, इनकी, इन एलिमेंट्स की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है। प्रमोशन ऑफ एनर्जी एफिशिएंसी वगैरह हमको करना है, faster adoption of the manufacturing hybrid electrical vehicles वगैरह हमको करना है। जैसे बताते हैं कि इलेक्ट्रिकल जो कार्स होती हैं उसमें six times more critical minerals चाहिए as compare to conventional cars के। इसी तरह से मतलब है बताया गया है कि डीकार्बनाइजेशन ऑफ एनर्जी सिस्टम हमको करना है। यहाँ पे एक और बात बताई गई है एग्जाम्पल में, यहाँ पे एक और उदाहरण देके बताया गया है कि ऑफशोर जो विंड प्लांट होते हैं require thirteen times more critical minerals than compare to gas plants of the same size. तो गैस प्लांट्स जो होते हैं सेम साइज के, उसकी तुलना में तेरह गुना ज़्यादा जो है रिक्वायरमेंट होती है क्रिटिकल मिनरल्स की ऑफशोर विंड प्लांट के अंदर, तो बहुत ज़्यादा डिमांड है इन सब की, है ना, तो काफ़ी ज़्यादा इस वजह से इंडिया का कंसर्न बढ़ रहा है। Challenges in critical mineral supply, critical mineral supply के अंदर चैलेंज क्या है वो हम देख लेते हैं। First of all, high import dependency on most countries due to the high geographical concentration of the critical minerals extraction and processing. तो चाइना का डोमिनेंस इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा है। The value chain of the rare earth minerals जो है, तो इसमें इंडिया की काफ़ी ज़्यादा हाई इंपोर्ट डिपेंडेंसी इसके ऊपर है, तो ये अपने आप में एक चैलेंज है बहुत ज़्यादा, ठीक है। Long project development lead time, ठीक है, और to move mining projects from the discovery to first production, तो ये सारी चीज़ें भी प्रॉब्लम है, थोड़ा मार्केट टाइटनेस और मार्केट प्राइस वॉलेटिलिटी, ये सब प्रॉब्लम है। डिक्लाइन और जो क्वालिटी है वो डिक्लाइन हो जाती है एंड रिड्यूस हो जाता है investment from resource rich country due to pandemic की वजह से हो गया है, तो उसकी वजह से भी जो सप्लाई चेन है वो कम हो गई है और डिमांड काफ़ी ज़्यादा है और सप्लाई चेन डिस्ट्रप्शन सा हो गया एक तरह से हम बोल सकते हैं। Higher exposure to political instability and geo जो स्ट्रेटजिक रिस्क हैं वो भी दिक्कत पैदा कर रहे हैं और इस वजह से भी प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। और बाद में increase sustainability and responsible production pressure on mining activities. And फिर बाद में बताएगा India domestic challenge further limits India's ability to tap critical minerals, तो इंडिया के डोमेस्टिक चैलेंज वगैरह भी है। तो इसके रिगार्डिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट कुछ डेवलपमेंट वगैरह हो रहा है, उसको हम देख लेते हैं। पहले ये खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड, जिसको काबिल बता रखा है यहाँ पे, खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड, इसकी शॉर्ट फॉर्म एक तरह से काबिल सी बना रखी है इन्होंने। तो ये क्या है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से भी, मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से भी क्वेश्चन आ सकता है। इसको आप एग्जाम्पल के तौर पे साइट भी कर सकते हो, एग्जाम्पल नहीं तो इंडिया क्या कर रहा है मिनरल्स के लिए उसमें आप साइट कर सकते हो इसको।
तो खनिज विदेश जो इंडिया लिमिटेड है वो है क्या देखते हैं ना, it is a joint venture, ठीक है। तो ये एक तरह से जॉइंट वेंचर है। तो इंडिया के अंदर क्या हो रहा है खनिज के रिगार्डिंग, उसके अंदर आप इसको इंक्लूड कर सकते हो खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड को। तो ये जॉइंट वेंचर है तीन सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस का, जिनका नाम है NALCO, S C L and M E C L. NALCO की फुल फॉर्म आपको पता है और एस सी एल की भी पता है और एम ई सी एल की लिखी हुई है ये भी पता है आपको। अब तो अब देखते हैं यहाँ पे क्या किया गया, इन तीनों का जॉइंट वेंचर है ये क्या, काबिल खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड, ठीक है। तो ये जो है ये इनका क्या है, एक तरह से जॉइंट वेंचर है। It is mandated to, it is mandated, क्या मैंडेटेड किया गया है, to identify and acquire overseas mineral assets to critical and strategic nature such as the lithium, cobalt, nickel, copper, neodymium and other rare earth materials. Currently ये कहाँ पे इंगेज है, ये हमारा जो खनिज विदेश इंडिया है काबिल, ठीक है, कहाँ पे अभी एक तरह से इन्वॉल्व है। तो ये इंगेज है countries like Australia, Argentina, Bolivia, Chile के साथ टू टैप क्रिटिकल और स्ट्रेटजिक जो मिनरल्स है उसको टैप करने के अंदर। तो वे फॉरवर्ड की बात की गई है, हमारे सामने जो प्रॉब्लम है इसके लिए वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है, जो जो मिनरल्स की प्रॉब्लम है, क्रिटिकल मिनरल्स की प्रॉब्लम इंडिया के सामने है, इसके लिए वे फॉरवर्ड की बात की गई। तो पहली बात तो बता दिया गया कि गवर्नमेंट ने सेटअप कर दिया है, गवर्नमेंट है सेटअप खनिज विदेश India limited KABIL to identify and acquire the overseas critical and strategic minerals assets and signed bilateral agreement such as the Australia India critical minerals investment partnership वगैरह, ये सब तो चलेगा ही। आगे फिर बता रखे हैं setup and intelligence centre on critical minerals, focus on domestic exploration भी चल रहा है, promote expenditure on research and innovation की बात चल रही है यहाँ पे। और साथ ही साथ में बताया गया है कि पॉलीमेटिक मेटेलिक जो नॉड्यूल्स हैं, पॉलीमेटेलिक नॉड्यूल्स जो हैं, सी फ्लोर मैसिव सल्फाइड्स जो हैं, polymetallic sulphides and cobalt rich ferromanganese crusts है ना, तो ये सभी जो चीज़ें हैं, तो ये सभी चीज़ें भी इंडियन ओशियन रीजन के अंदर उनकी संभावनाएं हैं, तो इनको भी थोड़ा एक्सप्लोर करना है, ठीक है, तो इनको भी देखना है, इसके रिगार्डिंग भी बात चल रही है। एनहेंस करना है सप्लाई चेन रेजिलेंस को, स्ट्रेटजिक स्टॉक पाइलिंग करनी है क्रिटिकल मिनरल्स की to weather short term and supply disruption को रोक जब हो जाता है, प्रॉब्लम करता है, तो इस कंडीशन में ये जो स्ट्रेटजिक स्टॉक पाइलिंग है वो हेल्प कर सके, इसको देखना है। स्केल अप करना है रिसाइकलिंग को, ठीक है, and then strengthen international collaboration वगैरह, स्ट्रेंथन करना है इंटरनेशनल कोलेब्रेशन वगैरह को, और ये सभी चीज़ें करनी है यहाँ पे। तो इन सभी चीज़ के बारे में बताया गया है वे फॉरवर्ड के अंदर। अब देखते हैं हम 2.4 नंबर का हमारे सामने टॉपिक है, ये है कॉमन सिक्योरिटी। तो क्या है कॉमन सिक्योरिटी, इसको जानते हैं, ओके। तो रिसेंटली जो पैल्मे इंटरनेशनल सेंटर है, पाल्मे इंटरनेशनल सेंटर है, एक है इंटरनेशनल पीस ब्यूरो आईपीबी और एक है इंटरनेशनल ट्रेड यूनियन कॉन्फेडरेशन, इनमें मिलकर एक रिलीज़ किया report, common security report, common security 2022 के नाम से रिपोर्ट ऐसे कुछ रिलीज़ की है इन लोगों ने। तो उस कॉमन सिक्योरिटी की हम बात करते हैं, क्या है, what is the concept of common security. तो कॉमन सिक्योरिटी का कंसेप्ट जो बोलता है, इसका जो नोशन है वो सिंपल सा एक अजम्पशन के ऊपर है कि कोई भी देश, नो नेशन, कम्युनिटी और individual can be secure without other nations, community individuals enjoy the same level of the security. यदि अदर कंट्रीज ठीक है, other nations, other communities, other जो इंडिविजुअल्स है वो यदि same level of the security achieve नहीं कर रहे हैं तो कोई दूसरा भी जो नेशन है वो और कम्युनिटी इंडिविजुअल जो है वो सिक्योरिटी को महसूस नहीं करेंगे, सिक्योर नहीं रह पाएंगे, ठीक है। तो ये वाला इसका क्या है पूरा एक तरह से नोशन है। आगे इसमें बता रखा है कि भाई यदि कोई भी कॉन्फ्लिक्ट होता है तो उसका कैस्केडिंग इफेक्ट तो होता ही है, लाइक अभी जो यूक्रेन रशिया के अंदर वॉर चल रहा है उससे इन्फ्लेशन कितना ज़्यादा हाई हो गया है, ठीक है। साथ ही यहाँ पे बताया गया है यूक्रेन अफ्रीका अफगानिस्तान के जो कॉन्फ्लिक्ट हुए, ठीक है, उनकी वजह से कंट्रीज में काफ़ी ज़्यादा फूड जो ग्रेन्स हैं, फर्टिलाइजर वगैरह, फ्यूल वगैरह के अंदर प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं। तो पूरा मतलब कि इसका एक तरह से कैस्केडिंग इफेक्ट हो रहा है इन सब चीज़ों का। तो common concept the security go beyond the narrow traditional realistic realist approach to security, मतलब कुल मिला के जो कॉमन कंसेप्ट ऑफ सिक्योरिटी होता है ना, वो नैरो जो ट्रेडिशनल अब तक अप्रोच रहा है उससे अलग रहता है थोड़ा सा। तो ट्रेडिशनल आइडिया ऑफ सिक्योरिटी क्या हुआ करता था, प्रोटेक्शन करना है अपने पर्टिकुलर स्टेट का अगेंस्ट द थ्रेट्स, बाहर के जो थ्रेट्स है, एक्सटर्नल थ्रेट्स एंड अटैक्स हैं, उनसे देश को बचाना है, काइंड ऑफ पहले इस तरीके का ट्रेडिशनल आइडिया ऑफ सिक्योरिटी रहा करता था, ठीक है, स्टेट्स को उससे बचाना है काइंड ऑफ, है ना, defence of the states against the external threats and attacks, ठीक है। तो इसमें ग्रुप भी हो सकता है एक पूरा, ठीक है, वो बच-, मिलके लाइक, अ, बचा सकता है, और एक इंडिविजुअल कंट्री भी बचाती है अपने आप को, ठीक है। तो notion of the common security about non violent approaches, यहाँ पे कॉमन सिक्योरिटी के अंदर इंपॉर्टेंट चीज़ यह है कि नॉन वायलेंट अप्रोचेज की यहाँ पे बात की गई है, to the universal need to be secure और universal need to be secure, ठीक है। अब यहाँ पे बता रखा है this to common security in the current era, common security के लिए रिस्क क्या है करंट एरा के अंदर। तो देखो अभी साफ साफ पता चल रहा है challenges to the multi lateralism जो है इन ए मल्टीपोलर वर्ल्ड, तो मल्टीलेटरलिज्म अभी है मल्टीपोलर वर्ल्ड के अंदर, तो इसके सामने काफ़ी सारे चैलेंज है। तो जैसे कि बताया गया है कि respect for the core principle of the international humanitarian law is increasing under threat. जब बता रखा है कि जो core principles of international humanitarian जो लॉज है वो अभी खतरे के अंदर है, जैसा कि साफ साफ दिख रहा है रिसेंट जो इवेंट्स हुई है पैलेस्टीन के अंदर, पैलेस्टीन इजराइल का इशू जो चल रहा है, यमन सीरिया के अंदर इशू जो चल रहे हैं, इनके बारे में बता के बता रखा है कि कुल मिला के ये प्रॉब्लम्स चल रही है। फिर इसके बाद लिखा बताया जा रहा है मिलिट्राइजेशन, तो बहुत ज़्यादा मिलिट्राइजेशन हो रहा है, मैसिव इन्वेस्टमेंट इन मिलिट्री वगैरह हो रहा है, और ये सारा एक विशियस सर्किल सा बन गया है। तो ये भी अपने आप में एक कॉमन सिक्योरिटी चैलेंज के सामने प्रॉब्लम है। कोरियन पेनिनसुला के बारे में बताया गया है, Korean peninsula represent one area of particular concerns where nuclear tension remains high and there is increase militarization, तो मिलिट्राइजेशन वहाँ पे इंक्रीज हो रहा है। बाद में बताया गया कि अथॉरिटेरियन जो रिजीम है वो बढ़ रहा है और डेमोक्रेसी के जो स्पेस को कम कर रहा है, और पिछले पंद्रह साल से देखा जा रहा है कि अथॉरिटेरियन रिजीम कंटिन्यूसली बढ़ता जा रहा है, और इसकी वजह से भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है, और ये भी कॉमन सिक्योरिटी के सामने अपने आप में एक चैलेंज है। उसके बाद global warming and climate crisis वगैरह हो रहा है, तो इससे इकोनॉमी डाउन हो रही है, और ये ग्लोबल वार्मिंग एंड कॉमन जो क्लाइमेट क्राइसिस है ये भी काफ़ी बड़े कॉन्फ्लिक्ट्स को जन्म दे सकता है, वॉर्स को जन्म दे सकता है, ठीक है। यहाँ पे रिसोर्सेज के लिए वॉर हो सकता है, वाटर के लिए वॉर हो सकता है काइंड ऑफ, ठीक है। और अभी भी डिस्प्यूट्स तो आ ही रहे हैं निकल के, तो ये भी अपने आप में कॉमन सिक्योरिटी के सामने एक चैलेंज है। बाद में इन इक्वलिटी, तो यहाँ पे क्या बताया, nearly half of the world population जो है पाँच point five five point five zero dollar per day से कम में अपना सर्वाइव कर रही है। तो ये इनइक्वलिटी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, तो ये भी एक प्रॉब्लम हो सकता है। कुल मिला के कॉमन सिक्योरिटी के सामने एक चैलेंज है, एक प्रॉब्लम है। करंट एंड फ्यूचर जो पेंडेमिक्स हैं वो भी प्रॉब्लम क्रिएट करेंगे। तो way to achieve common security का वे क्या हो सकता है, किस तरह से कॉमन सिक्योरिटी को अचीव किया जा सकता है? तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो बताया गया कि strengthen global architecture for peace. तो ग्लोबल आर्किटेक्चर जो पीस के लिए है उसको बढ़ाना है। इसके अंदर जो रीजनल बॉडीज जो हैं और रीजनल जो ऑर्गेनाइजेशन है उनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला था, बताया गया है। लाइक सार्क हो गया आपका, जीसीसी हो गया, एशियान हो गया, African Union to develop framework वगैरह, इन सब का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है किस चीज़ के अंदर, कॉमन सिक्योरिटी को अचीव करने के अंदर through strengthen global architecture for peace, ये यहाँ पे बताया गया है। ठीक है, तो ये सभी बताया गया है। फिर लिंकिंग डिस डिस आर्मामेंट करना है, यहाँ पे डिसआर्मामेंट करना है विद डेवलपमेंट। तो डेवलपमेंट के साथ डिसआर्मामेंट करना है, डिसआर्मामेंट करना है, मिलिट्राइजेशन को कम करना है, मिलिट्री को बदलना है, ठीक है, मिलिट्री को कम करना है, काइंड ऑफ ये सभी चीज़ें ज़रूरी हैं। ये सभी चीज़ें करके हम कॉमन सिक्योरिटी को अचीव कर सकते हैं। तो लिखा गया है reduction in the military spending to generate a global peace dividend, reduce spending on military personnels by creating civil services option, civil service option as alternative to military service. तो ये सभी बात की गई है। रिवाइटलाइज करना है nuclear arms control and disarmament को, डिसआर्मामेंट को, तो इसको रिवाइटलाइज करना है एक तरीके से। साथ ही साथ में बताया गया है regulation of new military technology in outer space weapons, engage and involve civil societies को इंगेज करना है, एनजीओ वगैरह की हेल्प लेनी है। NGOs must play an active role in advocacy work and raising awareness kind of. तो इन सब चीज़ों के थ्रू कॉमन सिक्योरिटी के गोल को अचीव किया जा सकता है। तो ये सभी चीज़ें हैं जो वे हैं, ways to achieve common security. तो कौन से तरीके हैं जिससे कॉमन सिक्योरिटी को अचीव किया जा सकता है, तो उसके रिगार्डिंग यहाँ पे बात कर ली गई है। अब हम नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर चलते हैं। 2.5 टॉपिक है न्यूक्लियर जो नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी है एनपीटी, उसके बगैर उसके बारे में हम उसके रिगार्डिंग हम उसके बारे में हम बात करेंगे अब यहाँ पे। तो एनपीटी न्यूज़ के अंदर क्यों है, क्योंकि एनपीटी में अभी फाइव ईयर्स रिव्यू मीटिंग हुई है। तो एनपीटी के रिगार्डिंग हम जान लेते हैं। अभी एनपीटी को पचास साल हो चुके हैं। NPT completed fifty years in two thousand twenty के अंदर। NPT five years review was suppose to take place in two thousand twenty but was delayed because of the COVID nineteen pandemic. About NTP NPT देखते हैं, सॉरी, तो एनपीटी के बारे में हम जब बात करें तो treaty was signed in 1968 and entered into force in ninety, उन्नीस सौ सिक्सटी एट में आई थी, उन्नीस सौ सत्तर के अंदर ही एंटर्ड इनटू फोर्स हो गई थी। It is described as the, किसके रूप में इसको डिस्क्राइब किया गया है, corner stone of the global nuclear non proliferation and disarmament and it is among the most widely adhered to global treaties. तो widely adhered to global treaties ये रही है। The treaty represents the only binding committee commitment in a multilateral treaty to the goal of disarmament by the nuclear weapons states, nuclear weapon states. अब देख लेते हैं, the treaty defines the nuclear weapon states as those that have built है ना। तो न्यूक्लियर वेपन स्टेट्स कौन से हैं स्पेसिफिकली आपको ध्यान रखना है। ट्रीटी किसको मानती है nuclear weapon states? At those that have built and tested a nuclear explosive device before 1 January 1967. These are the United States, Russia, UK, France and China. For other states are known or believed to possess nuclear weapons, वो है India, Pakistan, Israel and North Korea. तो all countries of the of the world except, सभी कंट्रियां हैं एक्सेप्ट कौन सी, साउथ सूडान को, और जो चार कंट्रियां दिखाई गई हैं ऊपर उनको, ठीक है, party to the NPT, above four are party to the NPT, इनके अलावा सभी जो है एनपीटी की पार्टीज हैं। एनपीटी रिव्यू जो conference is held every five year में होती है। And International Atomic Energy Agency IAEA verify करती है non N W S, N N N W, N N W S भी इसको बोलते हैं, compliance with commitment under the NPT not to acquire nuclear weapon. और इसमें आर्टिकल थर्टीन के रिगार्डिंग बात की गई है, आर्टिकल सॉरी थ्री के रिगार्डिंग बात की गई है। Article three requires N N W S to conclude agreement with the I A E A to safeguard all nuclear materials in all peaceful nuclear activities. तो अब हम आगे देखते हैं अचीवमेंट ऑफ एनपीटी क्या रहे हैं। उससे पहले हम आईएईए के बारे में जान लेते हैं, आईएईए क्या है, ठीक है। और उससे पहले हम objective of N, objectives of NPT को देख लेते हैं। तो ऑब्जेक्टिव्स ऑफ एनपीटी सिंपल से हैं, प्रिवेंट करना है spread of nuclear weapons and weapons technology को, तो इसके फैलाव को रोकना है, न्यूक्लियर वेपन्स एंड जो वेपन टेक्नोलॉजी है उसके फैलाव को रोकना है। उसके बाद to further the goal of achieving nuclear disarmament, तो डिसआर्मामेंट को अचीव करना है, and general and complete disarmament, ठीक है, and to promote cooperation in peaceful use of nuclear energy, इसको प्रमोट करना है, to promote cooperation in peaceful uses of peaceful use of nuclear energy, तो इसको प्रमोट करना है, ठीक है। आगे देखते हैं about I A E A. I A E A क्या है, ये 1957 में फाउंड किया गया है, promote nuclear cooperation, nuclear cooperation को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है, and safe secure and peaceful use of the nuclear technologies के लिए इसको लाया गया। It is specialised agency integrated within the United Nations system, United Nations के सिस्टम के अंदर इंटीग्रेटेड की गई है, स्पेशलाइज एजेंसी है, but through its own international treaty, लेकिन खुद की अपनी इंटरनेशनल ट्रीटी के साथ, the statute of the I A E A, ठीक है। It has three main roles, इसके तीन मेजर रोल्स हैं, तीन मेन रोल्स हैं। पहला है फर्दरिंग पीसफुल यूजेज ऑफ, ठीक है, furthering peaceful use of nuclear energy को, furthering peaceful use of nuclear energy को इंश्योर करना है, promoting nuclear safety and security, verifying in more than 900 civilian facilities जो हैं that nuclear materials are not use in making nuclear weapons. तो 900 से ज़्यादा जो सिविलियन फैसिलिटीज है उसके अंदर ये कंफर्म करना है, वेरीफाई करना है इसको कि वेरीफाई करता रहता है, ये वेरीफाई करना है इसको कि वहाँ पे जो मटेरियल है न्यूक्लियर मटेरियल को न्यूक्लियर वेपन्स के लिए यूज में तो नहीं लिया जा रहा है, ये भी देखना है, ठीक है। एनपीटी के अचीवमेंट्स देखते हैं कि एनपीटी के अचीवमेंट्स क्या रही हैं।
ठीक है। तो अचीवमेंट्स ऑफ एनपीटी की जब बात आ रही है तो जो न्यूक्लियर वेपन्स है उसमें रिडक्शन हो गया है नंबर में। बताते हैं कि सत्तर हज़ार तीन सौ वार हेड्स हुआ करते थे नाइनटीन एटी सिक्स में, जो कि अभी प्रेजेंटली चौदह हज़ार के आसपास बताए जाते हैं, जिसमें कि यूएस और रशिया ही बारह हज़ार पाँच सौ के आसपास रख लेते हैं, तो काफ़ी रिडक्शन हुआ है। Successfully prevented the proliferation around the world को काफ़ी सक्सेसफुली इसने रोका है। एडिशनल प्रोटोकॉल फॉर डिटेक्शन के लिए the treaty facilitates the cooperation on peaceful application of the nuclear technology under the watch of the I A E A, जिसके बारे में हमने देख लिया है। Creating nuclear weapons free zones वगैरह की बात यहाँ पे है। अब challenges to effective implementation of on NPT, NPT के इफेक्टिव इंप्लीमेंटेशन के सामने चैलेंज क्या है उसके लिए हम बात करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो non compliance of each nuclear weapon state with the treaty. तो जो ईच न्यूक्लियर वेपन स्टेट है उसका ट्रीटी के साथ नॉन कंप्लायंस रहता है, ज़्यादा देखने को मिलता है। और आर्सेनल्स को ही अपने को बढ़ा रहे हैं, आर्सेनल्स की साइज़ को इंक्रीज कर रहे हैं, लाइक रसिया और चाइना, और जो है यूके भी अपने वार हेड्स वगैरह को बढ़ा रहा है। तो ये अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है, प्रॉब्लम है। फिर new nuclear arms race एक तरह से स्टार्ट हो रही है, न्यू न्यूक्लियर आर्म्स रेस अभी काफ़ी सारी कंट्रीज़ के अंदर, ठीक है। तो ये सभी है और नेगोशिएशंस वगैरह काफ़ी ज़्यादा नहीं हो पा रहे हैं, तो ये सभी प्रॉब्लम्स हैं इसके सामने। अनसेटल्ड इंटरनेशनल सिक्योरिटी एनवायरनमेंट भी एक दिक्कत है, ठीक है। और जेसीपीओ के रिगार्ड, जेसीपीओ के रिगार्डिंग यहाँ पे बात की गई है। यूएस नॉर्थ कोरिया नेगोशिएशंस के रिगार्डिंग यहाँ पे हॉल्ट पे है, उसके रिगार्डिंग बात की गई है। और loopholes in the treaty, treaty के खुद के अंदर लूप होल्स क्या है? NPT does not forbid a new non weapon state from possessing nuclear weapons. NPT does not forbid a non weapon state from possessing nuclear weapons. इसमें इट फॉरबिड्स द एक्विजिशन, है ना, it forbid the acquisition, but in theory country with weapons could sign the NPT as a non weapon state and not give up weapons already made. तो ये भी एक प्रॉब्लम है। The treaty has no sanctions for violators और फॉर विड्रॉवल फ्रॉम ट्रीटी, उसके लिए कोई सैंक्शंस वगैरह की यहाँ पे बात नहीं हो रखी है ट्रीटी के अंदर। Emergency of new technology, emergence of new technology, kind of ये भी प्रॉब्लम है अपने आप में। काफ़ी सारी नई टेक्नोलॉजी निकल रहे हैं, टाइप्स ऑफ द वेपन्स निकल रहे हैं, including offensive cyber, counter space and hypersonic weapons वगैरह निकल के आ रहे हैं, तो ये भी प्रॉब्लम है। Break down in the international diplomacy over the Ukraine invasion, तो जो इंटरनेशनल डिप्लोमेसी है उसका ब्रेक डाउन हो गया है यूक्रेन इन्वेजन के बाद, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। और is also enabling other states to move away from non proliferation and disarmament से दूर जाने के लिए, और स्टेट्स जो हो रहे हैं वो भी इनेबल हो रहे हैं इसकी वजह से। Formation of the military groupings, तो formation of the military groupings हो रहा है, लाइक, लाइक अभी क्या हो रहा है, the proposal to allow Australia non nuclear weapon state to acquire nuclear submarine powered by the high enriched uranium H U under the AUKUS agreement has a potential negative impact on non proliferation efforts and the control of fissile material. तो, तो ये सारी प्रॉब्लम्स चल रही हैं कुल मिला के, है ना, इसके रिगार्डिंग यहाँ पे बात की गई है। India stands on NPT and other key treaties. India का स्टैंड क्या है? इंडिया ने एनपीटी को साइन नहीं किया है। India has not sign और join the NPT due to the regime's discrimination, क्योंकि डिस्क्रिमिनेशन है यहाँ पे रिजिम का, जो फाइव ओरिजिनल न्यूक्लियर वेपन्स है, पावर है, है ना, उनके, उनका और जो और लोग हैं उनके बीच में एक तरह से डिस्क्रिमिनेशन किया गया है। It divide the world into nuclear haves and have nots, ठीक है, तो जो इनके पास nuclear haves and have nots है उनके अंदर डिवाइड कर रहा है, तो इंडिया को ये बिल्कुल भी उचित नहीं लग रहा है और डिस्क्रिमिनेशन लग रहा है। तो इंडिया ने एनपीटी को साइन नहीं किया है, India not signed और join the NPT. India also oppose the treaty on prohibition of nuclear weapons, तो India also oppose, oppose treaty on the prohibition of nuclear weapons. आगे बता रखा है India also oppose comprehensive nuclear treaty, comprehensive nuclear test ban treaty CTBT को भी इंडिया ने अपोज किया है। India supports the commencement of the negotiation on comprehensive nuclear weapons convention in the in the conference on disarmament, ठीक है। India support the propose fissile material cut off treaty वगैरह। तो ये सभी चीज़ें कोई बात यहाँ पे की गई है, सभी चीज़ों की बात यहाँ पे है कि इंडिया किसको सपोर्ट कर रहा है किसको नहीं कर रहा है। सिप्री के बारे में देखते हैं। Stockholm International Peace Research Institute SIPRI 2022 reports highlights on nuclear weapons proliferation. तो सिप्री जो होता है हथियार वगैरह के बारे में, इन सब चीज़ों के बारे में बता रहता है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट कितना चल रहा है इन सबका, इसके रिगार्डिंग बात करता रहता है सिप्री जो है, काफ़ी इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट है ये। तो इनकी 2022 की एक रिपोर्ट है जो कि न्यूक्लियर वेपन्स प्रोलिफरेशन के बारे में बताती है। While absolute number of the nuclear arsenals have reduced, absolute number of nuclear arsenals तो कम हो गए हैं, इसमें कोई दोहराया नहीं है। They are expected to grow over the next decade, पर अगले डिकेड में बढ़ सकते हैं दोबारा से, इस चीज़ की संभावनाएं हैं। Russia and USA together possess over 90% of all nuclear weapons. 9 nuclear armed states, nuclear armed states जो नौ कौन कौन से हैं, US, Russia, UK, France, China, India, Pakistan, Israel and Democratic People's Republic of Korea, North Korea continue to modernise their nuclear arsenals. और ये कंटिन्यू मॉडर्नाइज कर रहे हैं अपने न्यूक्लियर आर्सेनल्स को। तो ये सिप्री की रिपोर्ट है, ठीक है। तो अब हम देख लेते हैं फाइनली <clears throat> कि वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है यहाँ पे ना, एनपीटी के पास, एनपीटी के सामने वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है। तो यहाँ पे बताया गया है more stakes on US and Russia, US and Russia के ऊपर जिम्मेदारी ज़्यादा है। They could help themselves by egging the extended New START. New START जो ट्रीटी है इसका फुल फॉर्म क्या है, strategic arms reduction treaty. It would be useful to engage China in strategic stability discussion as well. तो adhering to the T P N W, T P N W को एडहेयर करना है कैसे, it will make a strong contribution to N P T's article 6 obligation for state parties to pursue nuclear disarmament. And बाद में बता रखा है encouraging peaceful usage of nuclear energy, तो peaceful usage of nuclear energy को बढ़ावा देना है। More regions in the world preferably comprising N W S should enter into the arrangement, arrangement of the establishing nuclear weapon free zones, तो ये भी होना चाहिए काइंड ऑफ, है ना। तो ये सभी बातें की गई हैं यहाँ पे। इसी के साथ हमारा 2.5 जो टॉपिक है वो खत्म हो गया है, ठीक है। और 2.5 टॉपिक हमारा क्या था, 2.5 हमारा टॉपिक था एनपीटी, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं और अब हम देखते हैं फर्दर नेक्स्ट टॉपिक को जो है 2.6 South Asian Association for Regional Cooperation. तो ये है आपका सार्क। सार्क के रिगार्डिंग अब हम बात करेंगे।
तो South Asian Association for Regional जो कॉपरेशन है उसके रिगार्डिंग हम बात करते हैं। तो सार्क की बात कर रहे हैं हम यहाँ पे। तो सार्क जो है उसके रिगार्डिंग भूटान के जो प्राइम मिनिस्टर उन्होंने अपने कंसर्न्स बताए हैं और बोला है कि सार्क को रिवाइव करने की रिक्वायरमेंट है और इसको रेजुविनेट करने की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, और इसके लिए ग्रेट एफर्ट्स करने होंगे। तो सार्क के बारे में हम बात देते हैं, पहली बात बात कर लेते हैं। पहले तो ये रीजनल इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि 1985 के अंदर आया है। तो ढाका में था ये। Establish the signing of the SAARC charter जो है वो ढाका में साइन किया गया था, है ना। सार्क के अंदर जो कंट्रीज है वो देख सकते हो आप, Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, India, Maldives, Nepal, Pakistan and Sri Lanka. और इसका जो सेक्रेटरीट है वो काठमांडू नेपाल के अंदर है। ऑब्जेक्टिव जो है सिंपल सा है, वेलफेयर ऑफ लोगों का जो है साउथ एशिया के अंदर उसको प्रमोट करना है और इम्प्रूव करना है क्वालिटी ऑफ लाइफ को, एक्सेलरेट करना है इकोनॉमिक ग्रोथ को, टेरिटोरियल इंटीग्रिटी को, म्यूचुअल ट्रस्ट को, स्ट्रेंथन करना है कलेक्टिव सेल्फ रिलायंस को। तो ये सभी इसके क्या है, ऑब्जेक्टिव्स हैं। तो लास्ट जो सार्क की समिट हुई है वो 2014 के अंदर हुई है। 2016 में समिट होनी थी, शेड्यूल्ड थी, लेकिन नहीं हो पाई। जो टेररिस्ट अटैक हुए थे हमारे पठानकोट एंड उरी के अंदर, ठीक है, उसकी वजह से उसके बैकड्रॉप में ये समिट कैंसिल कर दी गई, नहीं हुई। सार्क जो होता है वो किस प्रिंसिपल पे काम करता है, consensus, principle of consensus and summit summit can not be held if even one member decided not to attend. यदि एक भी मेंबर अटेंड नहीं करता है समिट को तो फिर समिट नहीं होती है। 2016 के अंदर 2016 के अंदर India along with Afghanistan, Bangladesh, Bhutan, Maldives and Sri Lanka declined for participating in the Islamabad SAARC summit. तो काफ़ी लोगों ने मना कर दिया था उस दिन, उस ईयर में सार्क समिट के अंदर पार्ट लेने, सार्क समिट में पार्ट लेने से। Need for revival of SAARC, SAARC के रिवाइवल की रिक्वायरमेंट क्यों है, उसके रिगार्डिंग हम बात करते हैं यहाँ पे। तो सार्क जो होता है पूरी तरह से रिप्रेजेंट करता है एंटायर साउथ एशियन रीजन को, ठीक है। तो ये एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो ज्योग्राफिकली एंड कल्चरली रिफ्लेक्ट करता है South Asian identity of the countries को। Dealing with the common issues of the region के अंदर ये काफ़ी इफेक्टिव हो सकता है। जो South Asian countries are closely tied in their socio political states as they face similar traditional as well as emergency emerging issues like terrorism, energy shortage, hydro जो आपकी पॉलिटिक्स है, पानी के ऊपर जो भी पॉलिटिक्स होती है वो, क्लाइमेट चेंज वगैरह सबको फेस कर रहा है, तो इसमें सार्क काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म हो सकता है। Critical critical for economic integration of the region, तो रीजन के इकोनॉमिक इंटीग्रेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा क्रिटिकल है। तो वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट है वो बोल रही है intra regional trade at less than five percent of total trade. South Asia is least integrated region in the world, है ना, और बताते हैं ईस्ट एशिया थर्टी फाइव परसेंट है, यूरोप सिक्सटी परसेंट। तो इकोनॉमिक इंटीग्रेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी जो इंट्रा रीजनल ट्रेड हो रहा है यहाँ पे south east Asia, south Asia के अंदर, ठीक है, वो काफ़ी ज़्यादा कम है, ठीक है, और एज़ कंपेयर टू जो ईस्ट एशिया है तो साउथ एशिया में जो ये पूरा ट्रेड है, इंट्रा रीजनल ट्रेड, वो काफ़ी कम है वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के अकॉर्डिंग, जो कि ईस्ट एशिया के अंदर थर्टी फाइव परसेंट है इंट्रा रीजनल जो ट्रेड है, वहीं पे यूरोप के अंदर सिक्सटी परसेंट है।
उसकी तुलना में साउथ जो एशिया है उसमें कम है। उसका एक रीजन हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि सार्क फेल हो गया है अब तक, है ना। तो central pillar of India neighbourhood first policy, तो इंडिया की नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी का ये सेंट्रल पिलर है जो सार्क है। तो ये भी देखना है आपको। नो रियल अल्टरनेटिव, तो BIMSTEC can not replace SAARC first of all, है ना, ये समझना है। For reason such as lack of a common identity and history among all BIMSTEC members, तो कॉमन आइडेंटिटी और हिस्ट्री नहीं है सभी बिम्स्टेक मेंबर्स की, लाइक काइंड ऑफ जैसे सार्क के अंदर है, तो इस वजह से बिम्स्टेक जो होता है सार्क को रिप्लेस नहीं कर सकता है, ठीक है। Moreover BIMSTEC focus is on Bay of Bengal region, thus making it an inappropriate forum to engage all South Asian nations. तो आप समझ चुके हो क्या है बात, ठीक है। A brief idea of states of working of SAARC, तो सार्क के जो वर्किंग की ब्रीफ आइडिया जो थे उसके रिगार्डिंग यहाँ पे बात की गई है पूरी की पूरी, ठीक है। अचीवमेंट्स ऑफ सार्क देख लेते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल हम। अचीवमेंट्स ऑफ सार्क क्या है, तो South Asian free trade agreement SAFTA जो है वो साइन हुआ है, इसको आपको देख लेना है। एक साप्टा है, एक साफ्टा है। South Asian preferential trading agreement SAPTA, ठीक है। तो ये 1995 से इफेक्ट में आया है और agreement was sign to reduce custom duties of all traded goods to zero by year 2016। It is confined to goods excluding all services like information technology. तो ये आपको देख लेना है। एक है SAARC agreement on trade in services S A T I S, तो S A T I S is following the G A T S plus positive list approach for trade in service liberalisation. फिर सार्क यूनिवर्सिटी जो है एस्टेब्लिश्ड इन इंडिया में हुई है, ठीक है। एक सार्क फूड, फूड बैंक है, ये भी एस्टेब्लिश किया गया है जो emergency source for the facing a crisis और shortage of the natural disaster की कंडीशन के अंदर, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है सार्क जो फूड बैंक है। सार्क जो है आर्बिट्रेशन काउंसिल इस्लामाबाद के अंदर है to provide a legal forum for the South Asian nations for solving conflicts. SAARC development fund है, was recognise by the members in 2010 to promote the welfare and the welfare of the people of the South Asian region. And South Asian regional standard organisation SARSO है ना, तो was establish in Dhaka to develop harmonise standard for region to facilitate in जो है intra regional trade and to enhance access to global market kind of. तो ये सभी चीज़ें अचीवमेंट्स ऑफ सार्क है, ये इनको अच्छे से आपको देख लेना है। अब देखते हैं failure and challenges of SAARC. SAARC का फेलियर और उसके सामने चैलेंजेस क्या हैं उनको देख लेते हैं। तो first of all strained relations, strained relation between India and Pakistan, तो काफ़ी ज़्यादा एस्केलेटेड टेंशन हो गई है एंड कॉन्फ्लिक्ट बढ़ चुके हैं एंड जो सब चीज़ों ने हैम्पर किया है सार्क को बहुत हद तक, ये हम बोल सकते हैं। For instance Pakistan non cooperation has stalled some major in initiative like motor vehicle जो एग्रीमेंट है वो स्टॉल हो गया, एक तरह से स्टॉल हो गया वो, and SAARC satellite project stall हो गया पाकिस्तान के नॉन कॉपरेशन की वजह से। SAARC ministers meeting 2019, SAARC ministers meeting 2019 Indian Pakistan ministers boycotted each others speeches, speech, तो एक दूसरे की स्पीच को, स्पीच को, एक दूसरे की स्पीच को जो है बायकॉट कर दिया है। तो ये सारी प्रॉब्लम रही है strained relation between India and Pakistan जो है एक चैलेंज है सार्क के सामने, और है ना। बाद में lack of dispute resolution, lack of dispute resolution mechanism, SAARC does not have any agreement for resolving disputes और मीडिएटिंग कॉन्फ्लिक्ट्स। तो सार्क के पास कोई ऐसा मैकेनिज्म नहीं है जिससे कि डिस्प्यूट्स को रिजॉल्व किया जा सके और कॉन्फ्लिक्ट्स के बीच में मीडिएट किया जा सकता है, तो ये भी एक प्रॉब्लम है। South Asian free trade agreement SAFTA जो है उसके साथ क्या इशू रहा है? Given the presence of sensitive list SAFTA is yet to be implemented in spirit. SAFTA को अभी भी स्पिरिट के अंदर इंप्लीमेंट करने में अभी क्या है दिक्कत, अभी तक नहीं हुआ है, अभी भी इसको किया जाना बाकी है पूरी स्पिरिट के साथ implement. Lack of transit facilities also prevent trade relations to flourish. Failure in reaching a common ground on issues, तो काफ़ी सारे इशूज हैं उनके ऊपर कॉमन ग्राउंड के ऊपर नहीं पहुंच पाई है सार्क कंट्रीज जो हैं वो, ये भी एक इशू रहा है। Languishing for want of political will, तो पॉलिटिकल विल के लिए जो लैंग्विशिंग है, with political tension and clashes nearby the South Asian countries pose a query of insecurity, ठीक है, query of insecurity and challenge to the creation of the South Asian Union at balance with Union European Union kind of, है ना। डीलिंग विद टेररिज्म, तो यहाँ पे दिक्कत क्या हो रही है, the organisation has not been able to evolve a common and comprehensive approach to counter terrorism के लिए कॉमन एंड कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच जो है ऑर्गेनाइजेशन नहीं बना पा रहा है। Asymmetry between India and other members countries, तो perceived India as a big brother and have been reluctant to implement various agreements under SAARC, तो ये एक प्रॉब्लम है। लैक ऑफ रिसोर्सेज, सार्क के पास लैक ऑफ रिसोर्सेज है, फंड की कमी है, शॉर्टेज ऑफ रिसोर्सेज है। Countries have been reluctant to increase their contributions, तो कंट्रीब्यूशंस जो है वो कंट्रीज नहीं कर रही है, तो शॉर्टेज ऑफ रिसोर्सेज है। फिर वाटर डिस्प्यूट्स है काफ़ी सारा, काफ़ी सारे जो हैं। South Asian water problems में become a source of future intra and inter state conflict, ठीक है, तो ये भी बात बताई गई है। वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है उसके बारे में बात कर लेते हैं हम। <clears throat> तो यहाँ पे बताया गया है conduct of SAARC meeting physical and virtual जो है वो काफ़ी एक तरह से इसेंशियल हो गई है, ठीक है। कंडक्ट करनी है सार्क की जो मीटिंग्स हैं वो फिजिकल वर्चुअल मीटिंग्स वगैरह हो, ये लोग आपस में मिले, सार्क की कंट्रीज आपस में मिले, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है। Resolving differences among the countries को रिजॉल्व करना रिक्वायर्ड है। Economic integration is the key to all the problems, ठीक है। And redefining the SAARC charter जो है उसको रिडिफाइन करने की रिक्वायरमेंट है, which includes removal of the excessive safeguards, inclusion of SAARC minus concept and focus on the trade facilitation, energy trade connectivity, H A D R coordination, visa regimes and cultural exchanges. तो इन सभी चीज़ों के थ्रू हम कुल मिला के सार्क को वापस से रिवाइव कर सकते हैं, वापस से सार्क को लाइम स्ट्रेंथन हम कर सकते हैं, रिजुविनेट हम दोबारा सार्क को इस तरह से कर सकते हैं एक तरह से ना। तो ये था सार्क के रिगार्डिंग। अब हम देखेंगे 2.7 जो टॉपिक है, trans Himalayan multi dimensional connectivity network, trans Himalayan multi dimensional connectivity network, इसको देखेंगे अब हम। तो चाइना एंड नेपाल एग्री हुए हैं बिल्ड करने के लिए trans Himalayan multi dimensional connectivity network को। तो देख लेते हैं हम किस तरीके का ये नेटवर्क है, काइंड ऑफ, है ना। About the trans Himalayan multi dimensional connectivity network की रिगार्डिंग हम बात करते हैं तो इसको शॉर्ट में बोल रखा है T H M C N, इसको also referred as trans Himalayan network. तो ये क्या है, इकोनॉमिक कॉरिडोर प्रपोज किया गया है 2019 के अंदर नेपाल और चाइना के बीच में, जो कि चाइना का पार्ट्स ऑफ जो China belt and road initiative है बी आर आई, उसी का पार्ट है ये। द कॉरिडोर का जो एम है वो है एनहेंस करना है कनेक्टिविटी को कनेक्टिविटी इन पोर्ट्स, रोड्स जो होती है, रोड्स जो है connectivity in ports, railways, aviation and communication के अंदर एनहेंस करना है कनेक्टिविटी को। और जो T H M C N का एम है वो है pay pave the way for international sorry pave the way for more integration between China and rest of South Asia. तो देख लेते हैं कंसर्न कंसर्न्स क्या है इंडिया के इसके रिगार्डिंग। तो हिमालयन क्वाड की तरह इंडिया इसको देख रहा है। Many experts observe that China is trying to form a Himalayan Quad consisting of four Himalayan countries like कौन कौन सी कंट्रीज है, चाइना, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल को जोड़ के एक तरह से ये क्वाड बनाने की कोशिश कर रहा है। काफ़ी जो एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने ये ऑब्जर्व किया है। Which could have a very negative impact on India security and strategic environment, जिसके ऊपर नेगेटिव इम्पैक्ट हो सकता है, ये बताया गया है। <clears throat> इसमें आगे हम देख लेते हैं कि बॉक्स में क्या लिखा हुआ है। Existing factors for delay in implementation of the project. तो प्रोजेक्ट के इम्प्लीमेंटेशन के अंदर कौन कौन से जो एग्जिस्टिंग फैक्टर्स है वो डिले कर रहे हैं। कंसर्न्स ओवर फाइनेंसिंग एंड ट्रांसपेरेंसी। तो नेपाल की जो गवर्नमेंट है वो उनके तीन मेजर कंसर्न्स है चाइना के regarding. Nepal prefers grants and soft loans from China instead of commercial loans की तुलना में। Nepal wants to interest rate and repayment time should be in line with with that of the multilateral जो फंडिंग एजेंसी जो होती है ना, वर्ल्ड बैंक और एशियन डेवलपमेंट बैंक की तरह आपका होना चाहिए रिपेमेंट का टाइम वगैरह सब कुछ है ना, ऐसा चाहता है जो है नेपाल वो। B R I project should be open for competitive biddings के लिए होने चाहिए। Apprehensions over China's debt trap diplomacy के ऊपर एप्रीहेंशंस हैं नेपाल के भी। Sri Lankan financial crisis has become a pretext for Nepali official wanting to slow down Chinese financing, तो ये भी यहाँ पे बात हो रखी है। आगे बता रखा है impact on relations with Nepal, तो इसके रिगार्डिंग है कि इंडिया के कंसर्न्स के अंदर ही हम देख रहे हैं ना, तो इम्पैक्ट हो सकते हैं इंडिया और नेपाल के रिलेशंस कैसे हो सकते हैं वो देखते हैं। Landlocked Nepal has traditionally relied on India for trade and transit routes, इसके लिए इंडिया के ऊपर डिपेंडेंट रहा है नेपाल शुरू से। Now Chinese infrastructure diplomacy has promised growth and development while also providing Nepal with alternative trading routes that ameliorate its reliance on India, तो ये सब रहेगा। तो आगे बताया गया है changing India role in South Asia, किस तरह से चेंज हो रहा है इंडिया का रोल साउथ एशिया में by helping create multiple access points via roads and ports. China can present an alternative to South Asian nations and cultivate the means to challenge India role as South Asian power के रूप में चैलेंज कर सकता है इंडिया के रोल को। सिक्योरिटी कंसर्न्स भी है T M H N C N के इंफ्रास्ट्रक्चर के रिगार्डिंग ना, ये initiative will pass near Lumbini, Lumbini के यहाँ से गुजर रहा है, which is close to the India border, India border के काफ़ी करीब है, तो इस वजह से इंडिया की प्रॉब्लम्स है, इसके रिगार्डिंग इंडिया के कंसर्न्स आ रहे हैं। एनवायरमेंटल इंपैक्ट तो है ही, infrastructure project run through the fragile alpine ecosystem से रन करेंगे ये, and curving Up the land for and carving up the land for roads and tunnels के लिए किया जाएगा कार्व, तो ये एक्सेसरबेट कर सकते हैं, एक्सेसरबेट कर सकते हैं लैंडस्लाइड्स को, फ्लड्स को अपर हिमालयन स्टेट्स के अंदर इंडिया में, तो ये भी प्रॉब्लम हो सकती है। वे अहेड इंडिया के सामने क्या है उसकी यदि हम बात करें, कंसोलिडेट करना है रिलेशन विद द नेपाल के साथ इंडिया को। अब इंडिया को must introduce new economic development and infrastructure initiatives with Nepal करने होंगे। एनवायरमेंट कंसर्न्स को भी रेज करना होगा। Himalayan region should come together to form a third form pole council and collectively tackle the environment concerns and pledging mountain range वगैरह की बात यहाँ पे बोली गई है। Improve connectivity in border region, तो बॉर्डर रीजन के अंदर इंडिया को भी कनेक्टिविटी बढ़ानी होगी। Building up its border region as oppose to keeping them disconnected will help India facilitate the movement of goods and जो ट्रूप्स है उसका मूवमेंट तेज़ी से हो पाएगा। तो इसके रिगार्डिंग जो बताया गया है, आगे बता रखा है China's outreach in Himalayan region किस तरह से है उस चीज़ के बारे में यहाँ पे बात की गई है। तो यहाँ पे बता रखा है China China foresees the Himalaya the next frontier the global for global resources management and conservation particularly, क्योंकि चार से पाँच करोड़ जो लोग हैं वो काफ़ी हद तक पानी वगैरह के एक्सेस के लिए हिमालयन रीजन के ऊपर काफ़ी डिपेंड करते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा लोग डिपेंड करते हैं और क्लाइमेट चेंज काफ़ी तेज़ी से हो रहा है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है जो एरिया है। अननोन मिनरल्स डिपॉजिट है हिमालयन रीजन के अंदर, सब रीजन के अंदर, तो उसकी वजह से भी चाइना का काफ़ी फोकस है हिमालय के ऊपर, काइंड ऑफ है ना। उसके अलावा China outreach in region has been characterised by comprehensive security agreement, infrastructure oriented aid and enhance focus on trade, public private partnership वगैरह सब चीज़ें चल रही हैं। सीपीसी के बारे में हम जानते ही हैं और China has invested in Wakhan corridor fibre optical survey project के अंदर भी इन्वेस्ट चाइना ने किया है। India strategy in Himalayan region, Himalayan region के अंदर इंडिया की क्या स्ट्रेटजी रही है, क्या इंडिया की स्ट्रेटजी है हिमालयन रीजन के रिगार्डिंग? तो इंडिपेंडेंस के टाइम से इंडिया की कोशिश रही थी, इंडिया ने चूज़ किया था एक तरह से हिमालयन बॉर्डर को इन एक्सेसिबल रखना है और पुअरली कनेक्टेड, क्योंकि एक तरह से चाइना की इन्वेजन के कंसर्न्स की वजह से। This created massive disconnect between the borders and hinterlands, इसकी वजह से काफ़ी डिसकनेक्शन हो गया है और specially on the Himalayan front के ऊपर। तो कुल मिला के यहाँ पे अब इंडिया ने बिगिन किए हैं बहुत सारे जो अपने प्रोजेक्ट हैं, रीजन कनेक्टिविटी इन हिमालय इन 2013, और बहुत सारे रेल प्रोजेक्ट वगैरह चल रहे हैं। 14 जो है रेल लाइन्स कनेक्टिविटी चल रही है और हम वहाँ पे डेवलपमेंट कर रहे हैं, फोस्टर कर रहे हैं और उनको कनेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। For instance the Himalayan rail express aims to connect India's northern territory of Leh in Jammu and Kashmir to eastern territory of Hawai in Arunachal Pradesh. Limitation for India क्या है यहाँ पे कि India driven connectivity development have so far been limited due to unsettled boundary dispute, unsettled boundaries sorry issue जो है पाकिस्तान और नेपाल के साथ हमारे अनसेटल्ड बाउंड्रीज इशूज है, इसकी वजह से भी हमारे जो कनेक्टिविटी के डेवलपमेंट, कनेक्टिविटी डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जो है हैम्पर हुए हैं काफ़ी हद तक, अब तक है ना, हो नहीं पाया उतनी रफ्तार से। A lack of strategic vision on India's part led to slow implementation and delays.
Tough Himalayan terrain on Indian side, India की तरफ जो हिमालय का टेरेन है वो काफ़ी टफ है एज कंपेयर टू चाइना की तरफ के, compare to better condition on the Tibetan plateau. तो तिब्बतियन प्लेटू की तरफ की जो कंडीशन है वो थोड़ी ज़्यादा बेटर है और इंडिया की तरफ का जो टेरेन है वो थोड़ा ज़्यादा कैसा है, हिमालयन टेरेन थोड़ा टफ है। तो ये भी इंडिया के सामने एक प्रॉब्लम आती है और लिमिटेशन आती है इंडिया के सामने इसकी वजह से भी। अब हम देखते हैं चाइना और ताइवान का इशू जो अभी काफ़ी चल रहा है उसके रिगार्डिंग बात करते हैं अब हम। तो यूएस की स्पीकर हैं अभी जिन्होंने विजिट किया है ताइवान आइलैंड को, तो इसकी वजह से टेंशन्स काफ़ी बढ़ गए हैं चाइना और एक तरह से यूएस चाइना के बीच के टेंशन्स भी काफ़ी हद तक बढ़ चुके हैं और ताइवान दोबारा से काफ़ी लाइमलाइट में भी चल रहा है। तो देखते हैं कि बैकग्राउंड क्या है चाइना और ताइवान के कॉन्फ्लिक्ट का, इसको हम हिस्टोरिकली भी हमें देखना होगा थोड़ा, तो उसको देख लेते हैं थोड़ा हम। तो ताइवान जो था earlier known as Formosa, earlier known as Formosa के नाम से ताइवान को जाना जाता है, इज एन आइलैंड, ठीक है। तो ये क्या था, situated hundred miles from the coast of the south east China, separated by Taiwan Strait के थ्रू ही अलग होता है। तो स्टार्टिंग में क्या था, Taiwan first come under the full Chinese control in seventeen century. Seventeen century के अंदर फुल चाइनीज कंट्रोल के अंदर आ जाता है ये। क्विंग जो डायनेस्टी जब होती है, क्विंग डायनेस्टी के टाइम पे, ठीक है। और फिर 1895 में जो आइसलैंड है वो जापान के पास चला जाता है, give up to island to Japan, ठीक है। आइलैंड को जापान को दे दिया जाता है, जो फर्स्ट साइनो जापानी वॉर के अंदर जापान से चाइना हार जाता है एक तरह से ना, तब ये दे दिया जाता है। Losing the first Sino जापानी वॉर। चाइना टुक दोबारा चाइना अपने अंदर ले लेता है आइलैंड को 1945 में, जापान जब first world war second world war हार जाता है तब। बाद में कम्युनिस्ट जो होते हैं चाइना के अंदर वो सिविल वॉर जीत जाते हैं 1949 के अंदर। और फिर बाद में जो है यहाँ पे जियांग काई सेक हैं, जियांग काई सेक जो थे वो कुल मिला के जो अपोजिशन के नेशनल पार्टी के लीडर होते हैं वो यहाँ पे चले जाते हैं, चाइना की तरफ चले जाते हैं, ठीक है। और वहाँ से ही स्टार्ट होता है ताइवान, सॉरी ताइवान की तरफ चले जाते हैं, वहीं से ताइवान की हिस्ट्री स्टार्ट एक तरह से होती है, ठीक है। या फिर वहीं से ये अलग एक तरह से देखा जा रहा है फिर, है ना। तो China <clears throat> point to this history so to say that Taiwan was originally a Chinese province. तो ओरिजिनली तो चाइनीज प्रोविंस था Taiwan, but Taiwan pointed to the same history to argue that they were never part of the modern Chinese state that was establish under Mao. तो माओ जो थे, माओ जेडोंग, ठीक है, और डेंग शाओपिंग काफ़ी इंपॉर्टेंट लीडर है चाइना के। तो माओ के टाइम पे जो 1949 के अंदर जो पॉलिटिकल <clears throat> सेटलमेंट हुआ वहाँ पे और चाइनीज जो मॉडर्न स्टेट बना उसका पार्ट नहीं था ताइवान, ताइवान ये बोलता है काइंड ऑफ, है ना। तो ये पूरा सिस्टम इस तरह से चलता है। तो चाइना एक्स जो है अभी पूरा स्टैंड क्या है, तो जो तेरह कंट्रीज़ हैं, currently only thirteen countries plus the Vatican, Taiwan को एक सॉवरेन कंट्री के तौर पे मानते हैं, ठीक है। अदरवाइज हर कोई वन चाइना पॉलिसी ज़्यादातर जो कंट्रीज है वो फॉलो कर रही है। तो यूएस पॉलिसी फॉर ताइवान क्या है, तो ताइवान को लेकर यूएस की पॉलिसी सिंपल सी है, first island chain. Island of Taiwan is the part of the so called first island chains which Includes a list of the US friendly territories that crucial to US foreign policy. तो यूएस फॉरेन पॉलिसी के लिए इंपॉर्टेंट जो जो टेरिटरीज हैं, जो आइलैंड्स की चेन है, उसमें ये आता है ताइवान, एक तरह से हम बोल सकते हैं। तो वन चाइना पॉलिसी का हालाँकि जो है यूएसए मानता है और बिल्कुल ताइवान को एक तरह से चाइना का ही पार्ट मानता है यूएसए, है ना। तो वन चाइना पॉलिसी को मानता है यूएसए जो है, ये तो आपको याद रखना है अच्छे से। USA has maintained unofficial relation with Taiwan के साथ मेंटेन करके यूएसए ने रखे हैं। और एक एक्ट भी था ताइवान रिलेशंस एक्ट 1979, ठीक है, यूएसए और ताइवान का, इसको भी ध्यान रखना है आपको, जो कि जिसमें कि यूएसए है जो वो ताइवान को सेल्फ डिफेंस कैपेबिलिटी वगैरह देने में हेल्प करता है। यूएस is बार फायदा by far the largest arms dealer for Taiwan. तो अब तक लार्जेस्ट आर्म्स डीलर है ताइवान के लिए यूएसए जो है। इंडिया का स्टैंड पॉइंट भी देख लेते हैं, इंडिया का जो पॉइंट है वो क्या है, स्टैंड क्या है वो भी देख लेते हैं। तो इंडिया भी वन चाइना पॉलिसी 1949 से फॉलो करता है, ठीक है, और ताइवान को जो है और accept the Taiwan and Tibet as a part of China, तो ताइवान और तिब्बत को चाइना का ही पार्ट मानता है। India does not have any have formal diplomatic tie जो है ताइवान के साथ नहीं है। But since 1995 both sides have maintained representative office in each other's capitals that functions as de facto embassies. तो लेकिन 1995 से एक तरह से रिप्रेजेंटेटिव ऑफिस मेंटेन किए हुए हैं एक दूसरी कंट्री ने एक दूसरे के अंदर, है ना, जो कि डिफेक्टो एम्बेसीज की तरह काम करते हैं। तो ये इंडिया का स्टैंड है। अब हम देख लेते हैं वन चाइना सा पॉलिसी है क्या, उसको देख लेते हैं। It is the policy of acknowledging that there is only one Chinese government as oppose to separate Chinese states. तो वन चाइनीज गवर्नमेंट है केवल, इस चीज़ की बात यहाँ पे चलती है। Further under this principle countries also consider territories of Taiwan, Tibet, Hong Kong और Xinjiang to be an inseparable part of mainland China. तो ये है वन चाइना पॉलिसी। तो अब देख लेते हैं इसके रिगार्डिंग। तो अब इसमें वैसे हमारे जानने के लिए इतना ही इंपॉर्टेंट था। एक हांगकांग और मकाऊ का इशू चलता रहता है, तो हांगकांग और मकाऊ को भी आप थोड़ा देख लेना। हांगकांग और मकाऊ के बारे में थोड़ा हम देख लेते हैं। तो कि पहले तो हिस्ट्री, पहले वाली हिस्ट्री से हमें ज़्यादा इतना मतलब नहीं है कि हांगकांग और मकाऊ का, लेकिन यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट जो लाइन है वो मैं बता रहा हूँ आपको देखनी है। Hong Kong return to Chinese control in 1997। पहले मतलब कहीं और कंट्रोल था, 1997 में चाइना के कंट्रोल में हांगकांग आ गया था। Macau sovereign was transferred in 1999 और मकाऊ को 1999 में चाइना को एक तरह से ट्रांसफर कर दिया गया। तो यहाँ पे एक तरह से वन कंट्री टू सिस्टम जैसी बातें चलती है। तो यहाँ पे मकाऊ और जो हांगकांग है वो टिल टाइम 2047 और 2049 तक काफ़ी हद तक मतलब कि काफ़ी खुद के लॉज के थ्रू गवर्न हो रहे हैं, और बाद में जाके फिर ये पूरी तरह से क्या स्टैंड स्टैंड रहेगा, अभी तक इसके बारे में कुछ क्रिस्टल क्लियर हुआ नहीं है। तो आपको हांगकांग और मकाऊ के बारे में भी अच्छे से देखना है यहाँ पे, ठीक है। चाइना के साथ हांगकांग और मकाऊ का क्या सिचुएशन है उसको देखना है अच्छे से, यहाँ पे पूरा लिखा हुआ है इसके रिगार्डिंग, है ना। अब हम आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट टॉपिक को हम देखते हैं, role of North East in regional and regional trade and development. तो नॉर्थ ईस्ट का क्या रोल है रीजनल ट्रेड एंड डेवलपमेंट के अंदर, उसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे यहाँ पे। तो N E R North East region as India's gateway to the east. North East region है वो इंडिया का गेटवे है ईस्ट के लिए, ईस्ट की तरफ, उसके रिगार्डिंग यहाँ पे बात की गई है। Role of North East in regional trade and development, North East का रीजनल ट्रेड और डेवलपमेंट में क्या योगदान है, क्या रोल है, उसको देखेंगे 2.9 टॉपिक के अंदर हम।
तो यहाँ पे बताया गया है कि एक सक्सेसफुल ट्रेन रन हुआ है transshipment of cargo movement from Kolkata to Agartala via Mongla port. ठीक है, तो मोंगला पोर्ट के थ्रू इन बांग्लादेश यहाँ पे एक काफ़ी सक्सेसफुल ट्रायल रन रहा ट्रांसशिपमेंट ऑफ कार्गो मूवमेंट। तो इस वजह से बताया जा रहा है कि नॉर्थ ईस्ट का काफ़ी वाइटल रोल हो सकता है हमारी कनेक्टिविटी होने के अंदर जो ईस्ट कंट्रीज़ हैं उससे। तो ये गेटवे हो सकता है टू द ईस्ट का। तो यहाँ पे देखो एन ई आर के रिगार्डिंग बताया गया है, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी गई है ना, तो कुछ की फुल फॉर्म्स भी यहाँ पे बताई गई है जिनको हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे साथ से जो है इसकी फुल फॉर्म बता रखा है, South Asian sub regional economic corporation, Mekong Ganga corporation M G C की बात, जी एम एस के रिगार्डिंग बता रखा है, ग्रेटर मेकोंग सब रीजन। ठीक है, तो काइंड ऑफ इस तरह से यहाँ पे बताया हुआ है। तो नॉर्थ ईस्ट जो रीजन है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है इस तरह से हमारे लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि और क्या है न्यूज़ के अंदर, किस तरह से नॉर्थ ईस्ट का रोल हो सकता है उसको हम देखते हैं। तो डिस्टेंस जो है कोलकाता और अगरतला के बीच में सड़क के थ्रू हम जाते हैं तो 1650 किलोमीटर की होती है, जो कि 620 किलोमीटर की रह गई है वाटरवेज के थ्रू केवल केवल। आगे में आगे बताया गया है कनेक्ट, ठीक है, इंडिया हैज़ बीन वर्किंग, काफ़ी ज़्यादा इंडिया काम कर रहा है स्ट्रेटेजिकली, स्ट्रेटेजिकली काफ़ी काम कर रहा है, connect its north eastern region with the rest of the country through the Bangladesh to reduce है ना बहुत transit cost and time and boost trade वगैरह के लिए। And this route will also provide ways to boost India regional trade with other neighbour countries के साथ जो है उसमें भी ये हेल्प करेगा। तो potential of N E R north east region का कितना पोटेंशियल है रीजनल ट्रेड एंड डेवलपमेंट के अंदर, तो उसके रिगार्डिंग हम बात करते हैं। सबसे पहले स्ट्रेटेजिक लोकेशन यहाँ पर बोला गया है, एक डाला गया है जो पॉइंट डाला गया है वो स्ट्रेटेजिक लोकेशन। तो यहाँ बताया गया है चिकन स्नैक्स और जो सिलीगुड़ी कॉरिडोर है India's gateway to south east है, ये आप सभी को पता है। Also account for the maximum number of the international boundaries that India share with its neighbours. तो ये वो ऐसा स्थान है जहाँ पे कि मैक्सिमम नंबर ऑफ द जो है बाउंड्री शेयर कर रहा है इंडिया डिफरेंट डिफरेंट जो कंट्रीज है उनके साथ। तो यहाँ पे बता रखा है कि पोटेंशियल इनपुट मार्केट कैटलिस्ट, तो N E R is endowed with social, मतलब काफ़ी डाइवर्सिटी, कल्चरल रिचनेस वहाँ पे है, फिजिकल पोटेंशियल एनर्जी वगैरह है, एंड ह्यूमन इनएक्सपेंसिव लेबर है। तो ये सभी चीज़ें जो हैं वो पोटेंशियल इनपुट मार्केट कैटलिस्ट की तरह काम करती है यहाँ पे जो है नॉर्थ ईस्ट के अंदर की जो सिचुएशंस है वो। देखो कितने अच्छे से यहाँ पे पूरा मैप दिखाया गया है, उस मैप के अंदर काफ़ी सारे जो है ये रूट्स बताए गए हैं और किस तरह से हम कनेक्ट कर सकते हैं उसके बारे में बात की गई है, तो उसको हम देखेंगे अभी थोड़ा। तो यहाँ पे देख लेते हैं ह्यूज ह्यूज एग्रीकल्चर पोटेंशियल है नॉर्थ ईस्ट रीजन का, क्योंकि सॉइल वगैरह काफ़ी अच्छी है, और pre requisite for regional stability के लिए ठीक है, क्योंकि connectivity of India's N E R with the neighbours countries could ensure that this region emerge as regional hub and growth centre for economic development which can reduce regional income regional economic inequities और को कम कर सकता है जो, एंड प्रॉस्पेरिटी की स्टेबिलिटी आ सकती है। ठीक है, तो challenges in harnessing potential of N E R, तो नॉर्थ ईस्ट रीजन के जो पोटेंशियल को हार्नेस करने के सामने जो जो चैलेंज है वो क्या क्या है। तो पहले तो है इंटरनल एक्सटर्नल सिक्योरिटी चैलेंजेस। तो यहाँ पे पोरस जो बॉर्डर्स हैं and frequently use by extremist and outfits to escape from the Indian army वगैरह। तो ये इंटरनल और एक्सटर्नल थोड़ा चैलेंज हमारे सामने रहता है यहाँ पे। तो एथनिक कॉन्फ्लिक्ट वगैरह रहते हैं, काफ़ी ऑटोनॉमस यूनिट्स यहाँ पे काम कर रही है। द फ्यूल आर, ये क्या करते हैं, they fuel armed insurgency and demand for separate federal states and autonomous autonomous units autonomous units की डिमांड करते हैं ये। और एथनिक कॉन्फ्लिक्ट वगैरह होता रहता है, तो ये इंटरनल एक्सटर्नल थोड़ी सी सिक्योरिटी के इशू वहाँ पे हैं इस रीजन के अंदर। तो ये चैलेंज है अपने आप में नॉर्थ ईस्ट रीजन को के पोटेंशियल को हार्नेस करने के अंदर। बाद में बता रखा है सप्लाई चेन हार्नेस करने के अंदर क्या है, एक चैलेंज है, एक प्रॉब्लम है ये। फिर आगे बता रखा है कि सप्लाई चेन कंस्ट्रेंट्स है कुछ, तो despite the organic culture ties in the South East Asia economic ties are unable to gain pace due to the absence of infrastructure and investment की वजह से। तो ये भी है। Lack of the disperse disperse regional development, disperse regional development नहीं हुआ है, है ना। बताया जाता है कि 90% of India trade with its its and South East जो नेबर्स हैं उनके साथ जो ट्रेड हो रहा है मोस्टली वो क्या हो रहा है, originating from regions other than N E R. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये लाइन, है ना। तो क्या है, डिस्पर्स रीजनल डेवलपमेंट है। Dominance of the cross border informal trade, तो काफ़ी ज़्यादा डोमिनेंस है इनफॉर्मल ट्रेड का क्रॉस बॉर्डर, तो पोरस बॉर्डर है, सप्लाई चेन कंस्ट्रेंट्स है, है ना। Regional level, at the regional level delay in the customs and immigration clearance वगैरह में डिले होता है, तो इसकी वजह से क्रॉस बॉर्डर इनफॉर्मल ट्रेड काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे देखने को मिलता है। चाइनीज इन्फ्लुएंस भी है, India trade and investment in neighbours is negligible as compare to China. For example China is the largest trading partner of Bangladesh. तो इस, ये सभी चैलेंजेस हैं एक तरह से। अब वे अहेड की हम बात करेंगे और किस तरह से हार्नेस कर सकते हैं हम नॉर्थ ईस्ट रीजन के पोटेंशियल को, उसके रिगार्डिंग बात करेंगे। उससे पहले हम देख लेते हैं India's other, India's other cross border connectivity initiative. तो ये तो हमने देख लिया कि और कौन-कौन से लेकिन इंपॉर्टेंट कनेक्टिविटी जो हमारे प्रोजेक्ट चल रहे हैं, ये इनिशिएटिव है। तो सबसे इंपॉर्टेंट है, याद रखना है ये Kaladan multi modal transit transport facility. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कलादान वाला जो प्रोजेक्ट है आपका, उसको अच्छे से आपको देख लेना है, ठीक है। उसके बाद India Myanmar Thailand trilateral highway project, ये 1360 किलोमीटर लंबा एक ट्राइलेटरल हाईवे प्रोजेक्ट है जो कि मोरे इंडिया से और मेओसोत थाईलैंड एंड बगन म्यांमार तक जाता है। एक मेकोंग इंडिया इकोनॉमिक कॉरिडोर है, इसके अंदर कौन कौन सी कंट्रीज है इसको भी आपको देख लेना है। सिटवेल रोड है एक, ठीक है, इसको भी देख लेना है। दिल्ली हनोई रेल, रेल लिंक है, इसके बारे में देख लेना है। और तामू कलेवा कलेम्यो फ्रेंडशिप रोड जो है उसको देखना है। और री त्रिम रोड इन म्यांमार इसको देखना है। और बी सी I am जो इकोनॉमिक कॉरिडोर है इनको रिगार्डिंग आपको पढ़ लेना है, एक थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है ये पूरी चीज़ें, है ना। तो ये काफ़ी सारे जो इंडिया के प्रोजेक्ट है, कनेक्टिविटी इनिशिएटिव है, तो इसमें से हमने Kaladan multi modal transit transport facility को काफ़ी बार देखा हुआ है, तो यहाँ पे इसके रिगार्डिंग आपको देख लेना है। और फिर आपका जो है ट्राइलेटरल जो हाईवे है म्यांमार, थाईलैंड और इंडिया का, उसको देखना है। मेकोंग इंडिया इकोनॉमिक कॉरिडोर को देख लेना है और इन सब चीज़ों को अच्छे से आपको देख लेना है। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि हार्नेस करने के अंदर जो पोटेंशियल है एन ई आर का, उसको हार्नेस करने के अंदर क्या चैलेंजेस हैं, ठीक है। सॉरी चैलेंजेस नहीं, हमको ये देखना है कि वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है, way ahead to harness the potential of N E R in regional trade and development. तो एन ई आर को रीजनल ट्रेड एंड डेवलपमेंट में <clears throat> सॉरी किस तरह से यूज में <clears throat> सॉरी किस तरह से यूज में लिया जा सकता है उसको देखते हैं। स्ट्रेंथनिंग बॉर्डर सिक्योरिटी, तो सबसे पहले तो बॉर्डर सिक्योरिटी को स्ट्रेंथन करने की रिक्वायरमेंट है, फेंसिंग वगैरह हो अच्छे से, ठीक है, और पूरा सिस्टम काफ़ी अच्छे से हो। इसराइल ने जिस तरह से स्मार्ट फेंसिंग वगैरह सिस्टम स्टार्ट किया है उस तरह से, और जिस तरह से हमने कश्मीर वैली के अंदर, वॉलेटाइल कश्मीर वैली के अंदर जिस तरह से हमने सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स वगैरह किए हैं, ऐसे स्ट्रेंथन किया जाए सिक्योरिटी को फर्स्ट ऑफ ऑल। तो इंश्योर किया जाए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को, तो काफ़ी नागा पॉलिटिकल कॉन्फ्लिक्ट्स वगैरह चलता रहता है, उसके रिगार्डिंग अभी काफ़ी बातचीतें भी चल रही हैं। तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लाई जाए इन स्टेट्स के अंदर, जो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट्स हैं उनके अंदर। स्पीड अप किया जाए कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स को, ठीक है, और प्रोडक्शन हब्स वगैरह बनाए जाए, पीपल्स पार्टिसिपेशन इन डेवलपमेंट को इंश्योर किया जाए, स्ट्रेंथनिंग किया जाए ह्यूमन रिसोर्सेज को। तो इन सभी चीज़ों के थ्रू हम काफ़ी हद तक मेक श्योर कर सकते हैं कि नॉर्थ ईस्ट का रीजन है वो काफ़ी अच्छे से उसको हार्नेस किया जा सके, ठीक है, इसको हम मेक श्योर कर सकते हैं। तो नॉर्थ ईस्ट के रीजन को अच्छे से हार्नेस कर सकते हैं और उसके थ्रू हम टाइज काफ़ी अच्छी कर सकते हैं जो ईस्ट की कंट्रीज हैं उनके साथ में, और साउथ ईस्ट एशिया के साथ भी काफ़ी अच्छा हम रिलेशंस क्रिएट कर सकते हैं, काफ़ी अच्छे रिलेशंस हम बना सकते हैं। तो यही था इसके रिगार्डिंग। अब हम चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, 2.10 चाबहार जो पोर्ट है उसके रिगार्डिंग हम बात करेंगे। तो चाबहार पोर्ट को देखते हैं अब हम। तो रिसेंटली इंडिया ने ऑब्जर्व किया है चाबहार डे, जहाँ पे कि इंडिया और ईरान ने रिव्यू किया है प्रोग्रेस ऑफ चाबहार पोर्ट की, कितना डेवलपमेंट कितना बन चुका है चाबहार पोर्ट काइंड ऑफ, है ना। एंड जो I N S T C trans continental trade route है उसको कुल मिला के उसकी प्रोग्रेस कितनी है उसको एक तरह से देखा है इंडिया और ईरान ने, रिव्यू किया है उसको। तो चाबहार पोर्ट के बारे में थोड़ा और देख लेते हैं। तो ये चाबहार जो पोर्ट है वो लोकेटेड है सिस्तान एंड बलूचिस्तान प्रोविंस, ठीक है, located in Sistan and Baluchistan province in south eastern part of Iran on the Gulf of Oman. तो ठीक है, यहाँ पे ये है एक्चुअली में इस चीज़ को देखना है आपको। और ये क्या है, it is the only deep sea port in the Iran with direct ocean access. बाद में बता रखा है आगे की I N S T C काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि ट्रांजिट सेंटर ऑन द जो है आपका burgeoning international north south transport corridor I N S T C. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में अभी हम और देख लेंगे थोड़ा। इंडिया अफगानिस्तान ईरान ने साइन की है deal to establish the international transport and transit corridor Chabahar agreement in 2016, ठीक है। This involve the construction of the rail line from Chabahar to तो जहीदान तक, है ना, जो चाबहार से जहीदान तक रेल जो आपका क्या बनाना है, रेल लाइन को डालना है, all along the border with the Afghanistan and linking it to Zaranj Delaram जो हाईवे है उससे इसको लिंक करना है, and alternate trade route तो अफगानिस्तान एंड सेंट्रल एशिया के लिए रहने वाला है। तो जेरांज देलाराम हाईवे जो है देख लो अच्छे से यहाँ पे, ये गल्फ ऑफ ओमान के अंदर आपका ये पोर्ट हो गया। चाबहार पोर्ट से हमने आगे बढ़े हम और इस तरह से हम आगे चले गए, हम फिर जहीदान, जहीदान से लेके और जेरांज तक गए, उसके बाद में जेरांज देलाराम हाईवे है, इस तरह से अफगानिस्तान से हम कनेक्ट हो जाते हैं। तो ये पूरा का पूरा जो है रूट बता रखा है यहाँ पे, ठीक है, और इसकी लंबाई वगैरह बताई गई है, ठीक है, तो इसको देख लेना है। तो अभी हम आगे चलते हैं और देखते हैं इसको। और तो geopolitical significance of the Chabahar port for India क्या है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट जियो पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस है चाबहार पोर्ट का। स्ट्रेंथन करेगा इंडो ईरानियन, जो इंडो ईरानियन ट्रेड है उसको स्ट्रेंथन करेगा, डिप्लोमेटिक एंड मिलिट्री टाइज वगैरह को स्ट्रेंथन ये करेगा। बाद में इसके थ्रू क्या होगा कि डेवलपमेंट ऑफ चाबहार पोर्ट से क्या फ़ायदा होगा, transit hub under the I N S T, I N S T C जो काफ़ी बड़ा प्रोजेक्ट है उससे क्या फ़ायदा होगा, कॉमनवेल्थ ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट्स हैं सी I S, उनसे इंडिया की कनेक्टिविटी इंश्योर हो पाएगी काफ़ी अच्छे से, ठीक है। उसके बाद ये सी I S countries के नाम आपको देख लेने हैं थोड़े, ठीक है। Establishing a sea based trade route to western and Asia, central Asia के अंदर हो पाएगा चाबहार पोर्ट के थ्रू, जिसमें कि बाईपास कर सकता है पाकिस्तान को इंडिया काफ़ी हद तक। और जो Shahid Beheshti port of Chabahar in in Iran, तो शहीद बेहेश्ती पोर्ट भी बोल देते हैं इसको, चाबहार पोर्ट भी बोल देते हैं। तो ये बिल्ट बाय इंडिया इन 2018, it has played a key role in connectivity connecting India and Afghanistan. ठीक है, तो अब देख लेते हैं इसके बाद आगे चल के जो इंपॉर्टेंट चीज़ है, ह्यूमैनिटेरियन ऑपरेशंस भी इसके थ्रू हो पाएंगे। Chabahar port could be use to point from where the humanitarian operations could be coordinated. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें पॉसिबल है। अब चैलेंज क्या है, कुल मिला के बात यहाँ पे चल रही है कि चैलेंज क्या है। Challenges in execution of the Chabahar project. Chabahar project के एग्जीक्यूशन के अंदर चैलेंज क्या है, ईरान का स्टैंड क्या है। 2020 में ईरान ने डिसाइड किया कि वो जो रेल लाइन कंस्ट्रक्शन है वो खुद के फंडिंग वगैरह सब कर लेगा, citing delay from Indian side, है ना, in beginning the funding of the project. तो फंडिंग जो प्रोजेक्ट थी, प्रोजेक्ट की जो थी उसमें इंडिया ने डिले किया था, बोला चाह एक तरह से ईरान ने कि हम ही जो है रेल लाइन डाल लेंगे, हम ही बना लेंगे। और इंडिया ने क्यों डिले किया, क्योंकि यूएस के जो सैंक्शंस लगे हुए थे ईरान के ऊपर, तो इंडिया थोड़ा सा उसकी वजह से कन्फ्यूजन में था और इंडिया को थोड़ी हेजिटेशन थी कि जो कंपनीज हैं और उनका लिंक है एक तरह से इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड जो कॉप्स, कॉप्स हैं उसके साथ में, आईआरजीसी के साथ, तो जो कि अंडर सेक्शन है, तो इंडिया क्या उनको फंडिंग दे नहीं दे, इस तरह से इंडिया के अंदर डिलेमा थे काफ़ी हद तक, है ना। तो ये वाली प्रॉब्लम चल रही थी। ऑल्थो जो प्रोजेक्ट था वो सिक्योर किया गया था स्पेशल वेवियर फ्रॉम यूएसए, तो स्पेशल वेवियर यूएसए के थ्रू दे दिया गया था, ठीक है। It was difficult to find the equipment supplier, फिर भी इक्विपमेंट सप्लायर्स वगैरह को फाइंड करना थोड़ा डिफिकल्ट हो रहा था जो सैंक्शंस वगैरह की वजह से। ईरान क्लोजनेस विद चाइना है, तो इंडिया के सामने चैलेंज की बात चल रही है, challenge in execution of the Chabahar project. Chabahar project के एग्जीक्यूशन के अंदर इंडिया के सामने चैलेंज क्या है, तो स्टार्टिंग में क्या चैलेंज आए, अभी थोड़े दिन पहले क्या चैलेंज थे, ठीक है, और किस तरह से सैंक्शन किया गया ईरान को, उसकी वजह से क्या चैलेंज रहे, वो सारी तो बातें हमने कर ली है। अब हम ये भी देखते हैं कि ईरान के जो टाइज हैं काफ़ी क्लोजनेस हो गई है ईरान की चाइना के साथ में, और कॉपरेशन है ईरान और चाइना के बीच में फॉर ट्वेंटी फाइव ईयर्स, और काफ़ी बड़ा एक चार सौ बिलियन डॉलर का स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप डील साइन हुआ है। तो इस वजह से भी थोड़ा इंडिया के सामने ये भी एक चैलेंज की तरह आ रहा है। इंडिया के लिए वे फॉरवर्ड क्या हो सकते हैं, तो keeping the time and delivery of the Indian commitments will be the key. तो टाइम पे और डिलीवरी जो कमिटमेंट्स हैं उनको डिलीवर करना पड़ेगा इंडिया को बिल्कुल एकदम टाइम के साथ। India needs to play a balancing act between USA and Iran and proactively protect its interest in region, और प्रोएक्टिवली प्रोटेक्ट करना पड़ेगा हमारे इंटरेस्ट को इस रीजन के अंदर इंडिया को। अभी उज्बेकिस्तान भी आगे आ रहा है और चाबहार पोर्ट के ऊपर कुछ अपना इंटरेस्ट शो कर रहा है, वो भी it will important to operationalise and jointly use the port with regional countries के साथ, ये अच्छा रहेगा हमारे लिए भी। As emerging power is peaceful extended neighbourhood, है ना, Iran Afghanistan is not only good for trade and energy security but also play a vital role in areas aspirations of becoming a super power के अंदर भी काफ़ी वाइटल रोल प्ले करेगा। अब I N S T C को देखते हैं, तो देखो जनरली जो रूट होता है, जिस तरह से हम सेंट पीटर्सबर्ग तक पहुंचते हैं, ये रूट होता है स्वेज कैनाल वाला, ठीक है, ये रूट है पूरा, और ये I N S T C को मिला के इस रूट को इंश्योर कर रहा है। तो I N S T C seven two double zero kilometre का मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट नेटवर्क है। फर्स्ट इन्विसाज किया गया था 2000 के अंदर, सन 2000 के अंदर रशिया, इंडिया, ईरान के द्वारा, to promote transportation cooperation among the member states के लिए। तो I N S T C connects the Indian Ocean to Caspian Sea via Persian Gulf onwards Russia and Northern Europe. तो ये पूरा देख सकते हो आप किस तरह से कनेक्ट कर रहा है। Currently it has 13 members including India. Recent I N S T, recently I N S T has began operation with first shipment from Russia to India via Iran आया है पहला शिपमेंट, है ना। I N S T C significance for India, I N S T C का सिग्निफिकेंस कितना है इंडिया के लिए, क्या है, तो इसे रिड्यूस करेगा एक क्या carriage cost between India and Russia by thirty percent and bring down the transit time को भी ब्रिंग डाउन करेगा Almost half compare to Suez Canal. Suez Canal की तुलना में लगभग आधा हो जाएगा time. Will help India to gain smooth access to the Central Asian beyond to Arctic, Nordic and Baltic region and will help to expand trade and investment links. Reduce होगा इससे dependency on current trading partners के ऊपर, और साथ ही साथ में it is also can seen, है ना, इसको ऐसे भी देखा जा सकता है, it is also being seen as India alternative to China's Belt and Road Initiative. तो ये सारी बात है। इसके अलावा बताया गया है कि other planned corridor connectivity India and Russia जो है और यूरोप की जो अदर जो प्लांट कॉरिडोर्स हैं वो कौन सा, एक तो जो चेन्नई व्लादिवोस्तोक मैरीटाइम कॉरिडोर है एक तो इंडिया और रशिया के बीच में, और एक है India's Arabian Mediterranean Arab Med corridor connecting India with the mainland Europe, ठीक है, वाया पायरस, जो पायरस पोर्ट है उसके through Greece and Middle East वगैरह के थ्रू इसको कनेक्ट किया जाएगा। तो ये और प्रोजेक्ट है। तो यहाँ पे हमने देख लिया है कुल मिला के किसको, चाबहार पोर्ट को देख लिया है, और I N S T C को ही इसी के अंदर हमने, I N S T C को भी इसके अंदर हमने देख लिया है कुल मिला के। अब हम चलते हैं 2.11 जो टॉपिक है, इंडियन, इंडिया और इजिप्ट के रिलेशंस कैसे हैं उसके रिगार्डिंग अब हम बात करेंगे। तो इजिप्ट ने रिलीज किया है अभी कमेमोरेटिव क्या है पोस्टेज स्टाम्प सेलिब्रेट करने के लिए 75 ईयर्स और डिप्लोमेटिक रिलेशन, ठीक है, इजिप्ट और इंडिया के। तो यहाँ पे इजिप्ट और इंडिया के रिलेशन कैसे रहे हैं उसको देख लेते हैं, और क्या सिग्निफिकेंस है इंडिया और जो इजिप्ट है उसके रिलेशन के। उससे पहले इजिप्ट आप देख सकते हो, है ना, ये अफ्रीका कंटिनेंट के अंदर आ रहा है, बिल्कुल नॉर्थ ईस्ट के अंदर अफ्रीका में चला जाता है, ठीक है। और यहाँ पे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यहाँ से गुजर रही है, नाइल रिवर बह रही है, कैरो जो है कैपिटल है, और नाइल रिवर के से मेडिटेरेनियन सी के अंदर गिर रही है काइंड ऑफ। इन सभी को आप देख सकते हो। गल्फ ऑफ अकाबा जो है वो देख सकते हो, ये सिनाई पेनिनसुला है, सिनाई पेनिनसुला को आप देख सकते हो। रेड सी के बाद यहाँ है ही स्वेज कैनाल वगैरह, इन सब चीज़ों को आप काफ़ी अच्छे से देख सकते हो। सिग्निफिकेंस ऑफ देखते हैं आप, significance of India and Egypt relations, India और इजिप्ट रिलेशंस के सिग्निफिकेंस क्या है। तो फर्स्ट, फर्स्ट ऑफ ऑल जो टॉपिक है वो है जियो स्ट्रेटजिक सिग्निफिकेंस क्या है। तो इंडिया जो इजिप्ट है वो स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड है, कुल मिला के हम बोल सकते हैं स्ट्रेटेजिक लोकेशन है इजिप्ट की, और ये एक तरह से बनाता है hub for trade routes between the Europe, Africa and Asia के लिए। जियो पॉलिटिकल सिग्निफिकेंस क्या है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल रखता है, significant partner to deepen India tie with Arab nations के लिए, है ना, as a part of renewed, renewed India's focus on West Asia के लिए, है ना। तो इस वजह से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। खास साथ में और भी हम देख लेते हैं थोड़ा सा कि यहाँ पे नेम देखो तो Egypt accord great importance to multilateral forums that comprise developing countries such as non aligned movement N A M and G seven seven. तो ये इंपॉर्टेंट है, दोनों ध्यान रखना, नैम और G seven seven, considering the, considering the contribution to south south cooperation. अब देखते हैं mutual interest in terms of security. तो सिक्योरिटी के टर्म्स में काफ़ी म्यूचुअल इंटरेस्ट है, क्योंकि Egypt is a key player है इन वेस्ट एशिया के अंदर, नॉर्थ अफ्रीका के अंदर, where the Islamic State and other territorial जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस वहाँ पे चल रहे हैं, काफ़ी अपने फुटप्रिंट वगैरह फैला रहे हैं, तो काफ़ी सिक्योरिटी इंटरेस्ट जो है म्यूचुअल वो भी काफ़ी है इंडिया और इजिप्ट के।
एनर्जी सिक्योरिटी की जब बात की जाती है तो Egypt is an oil and gas exporting middle income country while India is oil and gas importing low income country ठीक है तो इस वजह से इन दोनों के बीच में ये वाले टाइज भी काफ़ी अच्छे हो सकते हैं। Potential partners in the solar and other renewable energy तो काफ़ी बड़ा एक प्लांट जो है वो सोलर का लगा हुआ है इजिप्ट के अंदर और यहाँ पे भी काफ़ी मतलब कि पोटेंशियल है सोलर एनर्जी के अंदर और रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर भी इंडिया और इजिप्ट के रिलेशंस के बीच में। रिन्यूएबल जो renewed dependency amid Russia and Ukraine war तो रशिया और यूक्रेन का जो वॉर चल रहा है ऐसी कंडीशन के अंदर वीट का जो इम्पोर्ट है वो यूक्रेन रशिया से काफ़ी होता है, वो कम हो गया है तो एज ए वीट के इम्पोर्ट वीट इंडिया से अब इम्पोर्ट कर सकता है ना। इंडिया हैज़ इमर्ज जो इजिप्ट है वो India has emerge an alternative supplier of wheat to Egypt तो ये हम देख सकते हैं। अब वे अहेड की बात करते हैं यहाँ पे हम तो क्या वे अहेड्स हो सकते हैं इंडिया और इजिप्ट के रिलेशनशिप के अंदर? तो इंक्रीज इकोनॉमिक एंगेजमेंट तो पहली बात तो इकोनॉमिक एंगेजमेंट्स को बढ़ाना है। तो इसमें क्या करना है? Exploring sectors with most untapped potential such as tourism, food security, natural gas, green hydrogen and green ammonia जो फार्मास्यूटिकल्स हैं and IT, new age technology, tourism वगैरह, इन सब चीज़ के अंदर मतलब एक्सप्लोर करने की रिक्वायरमेंट है और इनके अंदर भी ट्रेड को बढ़ाने की रिक्वायरमेंट है। India's India investment in the propose Suez Canal free trade zone वगैरह के अंदर ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आने वाले टाइम में। Pragmatic approach of the dealing with ठीक है सेंसिटिव रीजनल इशूज़ के साथ तो ये है। और सेंसिटिव रीजनल जो इशूज़ के साथ प्रैग्मेटिक अप्रोच होनी चाहिए डील करने की with its proximity to Arab world in turmoil क्योंकि अरब वर्ल्ड है वो काफ़ी टर्मोइल के अंदर रहता है। And intensification of the political and intelligence contacts between the two countries will be mutually beneficial हो सकते हैं, है ना। And with Egypt close intelligence exchange with Israel and the possibility of the three way interaction between the Egypt Israel and India के बीच में थ्री वे जो है एक तरह से इंटेलिजेंस एक्सचेंज हो सकते हैं और उससे काफ़ी ज़्यादा फायदा हो सकता है। टैपिंग अपॉर्चुनिटी इन अफ्रीका तो अफ्रीका के अंदर जो अपॉर्चुनिटीज है उसको भी टैप किया जा सकता है इंडिया के द्वारा with the help of Egypt तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब देख लेते हैं एरियाज ऑफ कॉपरेशन कौन कौन से हो सकते हैं। तो इसमें पॉलिटिकल रिलेशंस पॉलिटिकल रिलेशंस को काफ़ी अच्छा किया जा सकता है। Both countries were the founding member of the non aligned movement काफ़ी इंपॉर्टेंट है। India and Egypt concluded a friendship treaty in 1955 and have cooperated and have cooperated closely in multilateral जो फॉरा है उसके अंदर कॉपरेटेड किया है इन्होंने, ऑपरेशंस किए हैं, कॉपरेटेड किया है। इकोनॉमिक रिलेशंस को यदि हम देखते हैं तो इसके रिगार्डिंग भी बात की गई है और बताया गया है कि दो हज़ार बीस, इक्कीस और बाईस में seven point two six billion का bilateral trade was expanded rapidly in 2021 and 22 amounting to 7.26 billion registered by 70% increase compare to F Y two Y two two twenty one and twenty and twenty one की तुलना में सेवेंटी परसेंट वन जो फाइव परसेंट का इंक्रीमेंट यहाँ पे हुआ है, ठीक है। और different kinds of the exercise जो होती है उसके बारे में बता रखा है डिफेंस रिलेशंस में। बहुत countries are working on the strengthening their collective defence cooperation by expanding military to military engagements, launching joint exercise such as desert warriors. तो डेजर्ट वॉरियर एक्सरसाइज को अच्छे से याद रखना है आपको। और उसको इनके the joint defence industry cooperation वगैरह इन सब चीज़ की बात चल रही है। काउंटर टेररिज्म वगैरह के अंदर भी ये साथ में है। तो ये सभी चीज़ें हैं। तो इस तरह से ये टॉपिक भी हमारा कवर होता है। इस तरह से हम 2.12 टॉपिक के ऊपर आ चुके हैं, जिसमें कि न्यूज इन शॉर्ट्स को हम पढ़ेंगे और फिर इसी के साथ हमारा जो है इंटरनेशनल रिलेशन वाला जो सेक्शन है INTERNATIONAL RELATIONS वाला सेक्शन भी कंप्लीट हो जाएगा। तो हम न्यूज इन शॉर्ट्स को स्टार्ट करते हैं। इसमें फर्स्ट जो है न्यूज इन शॉर्ट्स में वो है इंडिया और मॉरिशस जो है सी ई सी पी ए। तो क्या है ये C E C P A? C E C P A है India Mauritius comprehensive economic cooperation and partnership agreement. तो कभी आ जाता है तो इंडिया और मॉरिशस के बीच में है ये। तो ये क्या है पूरा, इस session of the high power joint trade committee. तो सी ई सी पी ए जो है वो एंटर किया है into force in 2021 and is the first trade agreement signed by India with a country in Africa. तो इस चीज़ को ध्यान रखना है आपको। Okay, and C C P A which entered into force in 2021 is the first trade agreement signed by India with a country in Africa. आगे देखते हैं हम, it cover the trade in goods and rules of origin and kind of सारी बात बताई गई है यहाँ पे। चैलेंजेस फॉर चैलेंजेस क्या है फॉर इंडियन मॉरिशस जो रिलेशन है उसके लिए, चाइनाज ग्रोइंग जो प्रेजेंस है influence in the Indian Ocean region and round trip of the investment in India through Mauritius वगैरह, ये चैलेंज है एक तरह से इंडिया और इनके रिलेशन के बीच में, इंडिया और मॉरिशस के रिलेशन के बीच में ये चैलेंज है एक तरह से। आगे हम देखते हैं जो नेक्स्ट वो बताया गया seventy five years of the diplomatic ties between India and the Thailand. तो थाईलैंड और इंडिया के बीच में seventy five years of the diplomatic ties हो चुके हैं। नाइनटीन फोर्टी सेवन में जब इंडिया को आज़ादी मिली थी, इंजॉय द, तभी से इंडिया क्या कर रहा है, बायलेटरल रिलेशंस थाईलैंड के साथ इंजॉय कर रहा है। And in recent time India east जो एक्ट ईस्ट जो पॉलिसी है has been complemented by Thailand act west policy, ये बात यहाँ पे बताई गई है। बायलेटरल ट्रेड वगैरह के रिगार्डिंग बताया गया है इंडिया और थाईलैंड के रिलेशंस के अंदर। तो बायलेटरल ट्रेड जो है वो ऑल टाइम हाई चला गया है और पंद्रह बिलियन डॉलर के आसपास, यूएसडी पंद्रह बिलियन डॉलर दो हज़ार इक्कीस बाईस में हो गया है। डिफेंस कॉर्पोरेशन के रिगार्डिंग बात की गई है, इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। Memorandum of, memorandum of understanding on defence cooperation दो हज़ार बारह रहा, इंडियो थाई कॉर्पेट एक्सरसाइज रही है, है ना, इंडो, इंडो, इंड, कौन सा है, इंडियो थाई कॉर्पेट। और एक्सरसाइज मैत्री दो हज़ार पंद्रह, India is participating in ex cobra gold, and इन सभी एक्सरसाइज का नाम आपको याद रख लेना है थोड़ा सा। एंड बायलेटरल इंस्टीट्यूट्स मैकेनिज्म वगैरह की यहाँ पे बात है। और कनेक्टिविटी की बात है तो यहाँ पे इंडिया में थाईलैंड ट्राइलेटरल हाईवे की बात हमने पहले भी की थी, वो चल रहा है। एशियन हाईवे नेटवर्क है एक, and BIMSTEC transport infrastructure and logistic study है अंडर बिम्स्टेक फ्रेमवर्क के अंदर। तो ये सब चीज़ें हैं। कल्चर की बात करते हैं तो Buddhism is a common thread है ना, and the millions of the Thai Buddhist visit Lumbini करते हैं, बोध गया करते हैं, सारनाथ करते हैं, कुशीनगर करते हैं। रीजनल जो कॉपरेशन है तो बहुत साइड तक है ना, वो क्या है, क्या करते हैं, बहुत side cooperate closely in ASEAN East Asia summit, BIMSTEC, ठीक है, इन सब के अंदर है। इन सब के अंदर क्या करते हैं, इन सब के अंदर है नहीं, इन सब के अंदर कॉपरेट करते हैं। बहुत side closely cooperate in ASEAN East India summit, BIMSTEC and Mekong Ganga cooperation, Indian Ocean Rim association, ये सभी है। पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट की जब बात आ रही है, there are an estimated two lakhs and fifty thousand people of Indian origin in Thailand. अब देखते हैं हम इंपॉर्टेंट चीज़ है rules of origin R O O, ये क्या है, तो इसके रिगार्डिंग देखते हैं। सेंट्रल ऑफ जो बोर्ड ऑफ इनडायरेक्ट टैक्सेज है and custom C B I C stated किया है इन्होंने, उन्होंने बोला है क्या डेट की है ना, central board of indirect taxes and customs C B I C stated that in case of conflict between the customs और जो रूल्स हैं जिनको कैरोटार बोला गया है and R O O under the free trade agreement provisions, provision of F T A और it's R O O shall prevail. तो आर ओ और एफ टी ए के जो प्रोविजंस है वो प्रिवेल करेंगे। हम देख लेते हैं F T A, R O O, ये सब चीज़ें हैं क्या।
एफटीए क्या करता है? Allows import of the most of the items at nil और concession basis custom duty rates. तो एफटीए से ये चीज़ें हो जाती हैं, आपको पता ही है। इंडिया ने इंक्ड किए हैं S T A F T S किस किस के साथ में? यूएई के साथ में, मॉरिशस के साथ में, जापान के साथ में, सिंगापुर के साथ में, ठीक है। अब यहाँ पे कारोटार क्या है इसको देखना है आपको। CAROTAR are aimed at plugging duty invasion evasion. तो ड्यूटी इवेजन काफ़ी कंट्रीज करती हैं राउटिंग करके, है ना, और एफ टी एस जिनके साथ साइन हो रखे हैं उनके थ्रू सामान को भेज के। तो ये क्या करता है कारोटार जो होता है एक तरह से, ये जो एक तरह से रूल्स है कारोटार के, वो इस चीज़ को इंश्योर करते हैं कि इस तरीके की चीज़ें ना हों और इवेजन ना हो पाए ये सभी चीज़ों का, है ना। तो यहाँ पे कारोटार रूल्स जो होते हैं वो बोल रहे हैं इंपोर्टर जो है ज़रूरी है यहाँ पे, importer need to furnish proof of thirty five percent जो वैल्यू एडिशन हुआ है ना, वो कहाँ पे हुआ है, वो जिस कंट्री से एफ टी ए साइन हो रखा है वहाँ पे हुआ है। From country of origin to claim duty concession under the F T H, यदि एफ टी एच के अंदर लेना है तो उनको। A list of the minimum information which importer is required to process is also provide करना जरूरी है। आर ओ ओ क्या है इसको देख लेते हैं। R O R criteria prescribe to determine national origin of an imported products in a country. तो इसको थोड़ा देख लेना है आपको। Under this country that has inked an F T A with Indian can not dump goods from some third party वगैरह से जो है डंपिंग नहीं की जा सकती है गुड की, यही बात यहाँ पे बताई गई है। It has to undertake a prescribed value addition in that product to export to India. तो जो एफ टी ए जैसे साइन हो रखा है वहाँ पर प्रिस्क्राइब्ड वैल्यू एडिशन करना पड़ेगा तभी उस सामान को इंडिया में भेजा जा सकता है, ठीक है। आगे हम देखते हैं न्यू स्टार्ट जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट एक जो है ट्रीटी है उसको देखते हैं। रशिया ने हॉल्ट कर दिया है। Russia halted US inspection of nuclear arsenals under the New START treaty है। उसके अंदर जो न्यूक्लियर आर्सेनल्स हैं उसको स्टॉल हॉल्ट कर दिया है यूएस के इंस्पेक्शन को, जो न्यूक्लियर आर्सेनल का होता है उसको होल्ड कर दिया है। New START is an agreement क्या है ये, enter into force in 2011 for nuclear arms reduction between US and Russia and establish a limit on deployed strategic warheads. New START caps to one one five five zero the number of the nuclear warheads that can be deployed by US and Russia. तो ये सब कुछ है। एंड फाइनली यहाँ पे देखते हैं और अब एस टी सी डब्ल्यू क्या है, international convention on standard of training certification and watch keeping for seafarers. Seafarers के रिगार्डिंग जो है S T C W nineteen seventy eight है, है क्या, इंडियन ईरान, ये ध्यान रखना है, इंडिया ईरान ने have signed M U for smooth movement of seafarers. तो सी फेरर्स के स्मूथ मूवमेंट के लिए इंडिया और ईरान ने एम यू साइन किया है between the countries as per the S T C W provision. S T C W convention क्या है, is a multilateral convention to establish basic requirement on training, certification, watch keeping for seafarers on the international level, है ना। और ये कब अडॉप्ट की गई है, काइंड ऑफ ये पूरी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे देख सकते हो। इरेटा देख लेते हैं फाइनली, ठीक है। इरेटा क्या है, due to a typological error in place in news of the June. Okay, तो यहाँ पे ये तो इरेटा जो है कुछ एरर वगैरह के रिगार्डिंग बताया गया है, ठीक है। ओके, तो अब यहाँ पे इसी के साथ हमारे जो है इंटरनेशनल जो रिलेशंस है, आईआर जो है, इंटरनेशनल रिलेशंस जो है, आईआर भी कंप्लीट हमारा यहाँ पे होता है। और अब हम कल जो है नेक्स्ट सेक्शन के साथ डील करेंगे इकोनॉमी के साथ। तो यदि आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मुझे सुनने के लिए धन्यवाद।